17 फरवरी के दिन गणित की परीक्षा होने जा रही है और Bihar Board के द्वारा जारी किया गया आज की इस वीडियो में गणित के ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको बताने वाले हैं जो आपके एग्जाम में 100% पूछा जाएगा। आज आपको यह समझना है कि आप परीक्षा में बैठे हुए हैं और आप जवाब दे पा रहे हैं। आपको आज की इस वीडियो से पता चलेगा कि आपकी तैयारी कितनी हुई है।
देखिए सबसे पहला नंबर प्रश्न कह रहा है कि बानवे बटे एक सौ पंद्रह का सरलतम रूप क्या होगा। अब देखिए यहाँ पे हम आपको समझाते जाएंगे कि प्रश्न क्या कह रहा है और कैसे बनेगा, क्योंकि यहाँ पे जो भी प्रश्न आपको मिलेगा सीधे आपके परीक्षा में पूछा जाएगा, केवल अंक चेंज किया जा सकता है। तो देखिए सरलतम रूप आने का क्या मतलब होता है कि सबसे छोटा वाला रूप क्या होगा, यानी कि इन दोनों संख्या को जब आप कटाइएगा तो सबसे छोटा रूप क्या होगा। अगर आपको पता होगा तो नीचे कमेंट करके हमें बताते रहिए, जिससे हमें ज्यादा खुशी होगी और आपकी तैयारी भी अच्छी हो जाएगी। और मिलाते जाइएगा कि आप कितने प्रश्न का जवाब दे पाए हैं। तो देखिए ध्यान से यहाँ इसे अगर हम चार से कटाते हैं, क्योंकि चार से अब यह नीचे कोई भी संख्या से कट नहीं सकता है, तो चार से कटाएंगे तो होगा तेईस बार में कटेगा, यानी कि च-, अ, चार में जब तेईस से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, बानवे हो जाएगा, यानी कि तेईस चौके बानवे हो गया। और एक सौ पंद्रह को जब आप कटाइएगा तो पांच बार में कटेगा, क्योंकि तेईस पच्चीस एक सौ पंद्रह होता है, यानी कि यह सबसे जो छोटा रूप निकल के आया वो चार बटे पांच निकल के आया। तो चार बटे पांच देखिए कहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो आपका ऑप्शन कहाँ पे दिया गया है, तो बी नंबर में दिया गया है, तो बी नंबर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। तो जब भी आपसे पूछे कि सरलतम रूप क्या होगा तो सबसे छोटा से कटाइए, मतलब कि आपको इतना उसको छोटा कर देना है जिससे कि वो उसके आगे छोटा हो ही नहीं सकता है, वही आपका आंसर हो जाएगा। तो अगर आएगा अंक चेंज करके तो बना दीजिएगा, बिल्कुल बना दीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, काफी शानदार क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है। तो देखिए आपको कई बार बताए हैं, हम भी बताए हैं, बहुत बार बताए हैं कि दो परिमेय संख्याओं के बीच जो है वह अधिकतम परिमेय संख्या निकाला जा सकता है। तो अधिकतम यानी कि अत्यधिक यानी कि अनंत निकाला जा सकता है, काफी ज्यादा निकाला जा सकता है, तो यानी कि अनंत आपका उत्तर क्या हो जाएगा, हो जाएगा। यहाँ पे देखिए अनंत की जगह अनगिनत भी ऑप्शन दे देता है, तो अनगिनत में भी आपको टिक कर देना है, यहाँ पे घबराना नहीं है, क्योंकि देखिए अनंत हो गया चाहे अनगिनत हो गया, बात वही होता है। अगले नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और फटाफट आप सभी जवाब बताते रहिएगा। ये प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार जो होगा वह शांत होगा। अब शांत कब होता है इसके बारे में अगर जानकारी होगी आपको तो गलती नहीं होगी। तो देखिए शांत तब होता है जब किसी भिन्न या परिमेय संख्या के हर के गुणनखंड में केवल दो और पांच आता है, उसके अलावा कोई दूसरा संख्या नहीं आता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए ऑप्शन सी में दिया गया है पंद्रह बाटा सोलह सौ, तो पंद्रह बाटा जब सोलह सौ दिया गया है तो हर यहाँ पे क्या है सोलह सौ है, तो जब सोलह सौ है तो सोलह सौ को हम लोग क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे। तो सोलह सौ को सबसे पहले दो से कटाएंगे तो क्या होगा आठ सौ हो जाएगा, फिर आठ सौ को हम लोग दो से कटाएंगे तो हो जाएगा चार सौ, फिर दो से इसको कटाएंगे तो हो जाएगा कितना दो सौ, फिर दो सौ को कटाएंगे हम लोग कितना हो जाएगा सौ, और सौ को जब हम लोग कटाएंगे दो से तो हो जाएगा पचास, फिर पचास को कटाएंगे तो हो जाएगा पच्चीस, फिर पांच से इसको कटाएंगे तो हो जाएगा पांच, और पांच से फिर कटाएंगे तो हो जाएगा वन। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि केवल दो और पांच आ रहा है, इसके अलावा कोई दूसरा आ ही नहीं रहा है। तो इस प्रकार से हमारा यह दशमलव प्रसार शांत हो जाएगा। अगर दो और पांच के अलावा कोई दूसरा आता तो वह अशांत हो जाता। तो इस प्रकार से कोई भी आपको अगर ऑप्शन चेंज करके देता है तो बना लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा कि नीचे हर का गुणखंड क्या दिया गया है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो है वह प्रश्न कह रहा है कि बहुपद d y square plus b y plus a के शून्यकों का गुणनफल जो होगा वह क्या होगा। देखिए यहाँ पे जो है वह चेंज कर दिया है। यहाँ पे पहले आप पढ़े होंगे कि A square B x plus C के गुणनफल क्या होता है। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ए की जगह है वहां पे भी चेंज कर दिया गया है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर की जगह वाई स्क्वायर कर दिया गया है, तो चेंज कर दिया गया है। पता था कि A x square plus B x plus जब सी आता है तो सी बटे ए होता है, यानी कि तीसरा पद बता पहला पद होता है। तो यहाँ पे देखिए इसमें का तीसरा पद कौन है, तो कहिएगा कि सर इसमें का तीसरा पद ए है और दूसरा पहला पद कौन है तो डी है, तो ए बटा डी, तो ए बटा डी देखिए कहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो ऑप्शन आपका कहाँ दिया गया, डी नंबर में दिया गया है। तो अगर कभी भी अगर आपसे यहाँ पे चेंज करके पूछता है तो बना दीजिएगा ना, तीसरा पद बटे पहला पद, तो तीसरा पद बटा पहला पद जो भी होगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है कि रूट अठारह का परिमीकरण क्या होता है। रूट अठारह का परिमीकरण, अब देखिए परिमीकरण यहाँ पे जब भी पूछेगा तो सबसे पहले आप ध्यान दीजिए कि रूट अठारह का लिख क्या सकते हैं, क्योंकि अगर आपसे यह क्वेश्चन पूछता आपके परीक्षा में तो देखिए इसको कैसे बनाया जाता है, काफी जबरदस्त क्वेश्चन है। रूट अठारह को आप क्या लिख सकते हैं, तो लिख सकते हैं ये ना आप दो गुने तीन गुने तीन, क्योंकि दो दूने तीन दूने छह, छह त्रि अठारह। अब देखिए यहाँ पे रूट जो है, रूट में से दो संख्या में से एक बाहर जाता है, मतलब दो संख्या में से बाहर चला जाता है एक संख्या। तो यहाँ देखिए तीन को दो है तो बाहर चला जाएगा और दो जो है रूट में बच जाएगा, यानी कि हम लोग लिख सकते हैं थ्री रूट टू लिख सकते हैं, थ्री रूट टू लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पे देखिए कह रहा है कि परिमीकरण गुणांक कौन है, गुणांक का मतलब गुणा किया गया है, तो परिमीकरण गुणांक जो है वो आपका रूट टू ना है, यानी कि रूट टू से ना थ्री पे गुणा किया गया है तो अभी ना अठारह आएगा, तीन रूट दो में गुणा कीजिएगा तो किससे, तो अभी ना अठारह आएगा, तो थ्री रूट टू हो जाएगा, तो यानी कि आपका परिमीकरण गुणांक क्या हो जाएगा, दो आ जाएगा, रूट टू, तो रूट टू जो होगा आपका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला देखिए कह रहा है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन है। अभाज्य संख्या कहने का मतलब क्या हो गया जी, अभाज्य संख्या कहने का मतलब वही हो गया जो आपको केवल दो संख्या से वो डिवाइड हो, उससे ज्यादा संख्या से वो डिवाइड हो ही ना करे। जैसे यहाँ पे आपको दो हो गया, पांच हो गया, सात हो गया, क्योंकि देखिए दो को आप डिवाइड कीजिएगा तो एक वन से डिवाइड होगा और एक किससे डिवाइड होगा, टू से होगा। फाइव को भी कीजिएगा तो एक वन से होगा, एक फाइव से होगा, सेवन को कीजिएगा तो एक वन से होगा, एक सेवन से होगा। लेकिन इसमें पड़ा सबसे छोटी संख्या, तो सबसे छोटी संख्या दोनों है, दो आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी नंबर हो जाएगा। और देखिए अक्सर पूछा जाता है क्वेश्चन कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है, आपसे पूछा जाए या आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है, तो अभाज्य संख्या वही होगा जिसका क्या होगा, गुणनखंड केवल दो निकले, यानी कि वो डिवाइड केवल दो संख्या से हो, किसी तीसरा संख्या से ना हो, मतलब कि वो डिवाइड करे ना तो सिर्फ दो ही को संख्या से डिवाइड हो। जैसे आपको अभी हमने दिखाया कि मान लीजिए यहाँ पे आपको पांच हो गया, तो पांच को डिवाइड कीजिएगा तो एक वन से होगा, एक पांच से होगा, इसके अलावा कोई दूसरा संख्या से होगा नहीं होगा। इस प्रकार वाली संख्या को कहते हैं अभाज्य संख्या। तो इसमें क्या था सबसे छोटा, तो सबसे छोटा तो दो है। चलो आगे बात करते हैं। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है अगला हम सभी का कि यदि a बराबर बी क्यू प्लस आर है, जहां a और b धनात्मक पूर्णांक हो तो क्या होता है। तो यहाँ पे जब धनात्मक पूर्णांक होता है तो हमारा r जो होता है वह छोटा होता है किससे, b से। ये आपका रूल ही है, आप सभी ये जानते हैं, इसके बारे में जानते हैं कि r जो होता है वह छोटा होता है किससे होता है छोटा, तो वह b से छोटा होता है, यानी कि ऑप्शन जो हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है। अब देखिए परिमेय संख्या कौन होता है जिसे हम लोग पी बट्टे क्यू के रूप में लिख सकते हैं, वही ना परिमेय संख्या होता है। तो अक्सर ये क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, समझ जाओ कि क्वेश्चन आपके एग्जाम एकदम छप गया है, है ना, केवल अंक चेंज करके। तो परिमेय संख्या कब होता है, देखो परिमेय संख्या कहने का मतलब हो गया, अभी आपको हमने समझाया कि पी बट्टे क्यू के रूप में जो आ जाए।
और यानी कि वो रूट में नहीं होनी चाहिए, उसी पे रेकरिंग नहीं लगना होना चाहिए, वह डॉट डॉट वाला संख्या नहीं होनी चाहिए। तो ध्यान से देखिए इसमें सब में रूट लगा है, लेकिन यहाँ जो ऑप्शन डी नंबर में दिया गया है वो सिक्स रूट फाइव बट्टा रूट फाइव दिया गया है। तो यहाँ देखिए जब भाग में है तो रूट फाइव से रूट फाइव कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा, तो कट जाएगा तो बचा क्या जी सिक्स, तो सिक्स रूट में है नहीं है, तो सिक्स को वन बटे सिक्स बटे वन लिख सकते हैं, यानी कि पी बटे क्यू रूप के रूप में लिख सकते हैं ना, तो यानी कि जब पी बटे क्यू रूप में आप लिख सकते हैं तो यही तो आपकी परिमेय संख्या हो गया, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस पैंतीस के शून्यक कौन होंगे। अब देखिए यहाँ पे शून्यक का मान नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है क्या यह दोनों धनात्मक होगा, दोनों ऋणात्मक होगा, दोनों बराबर होगा, या एक धनात्मक और एक ऋणात्मक होगा। देखो आपको छोटा सा ट्रिक बता देते हैं, अगर अक्सर ऐसा कोई भी क्वेश्चन पूछेगा, यहाँ पे अगर बीच वाला जो मान होगा ना, बीच वाला अगर प्लस में होगा, ठीक है, प्लस में होगा तो आंसर जो आपका आएगा, जो शून्य आएगा दोनों ऋणात्मक में आएगा, यानी कि ऑप्शन आपका बी नंबर हो जाएगा। या आप निकाल कर भी इसे चेक कर सकते हैं, कैसे निकालते हैं आप, आपको समझा देते हैं, हिंट्स दे देते हैं, आप निकाल लीजिएगा, ठीक है। देखिए एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस पैंतीस दिया गया है, शून्य निकालने के क्या कर दिया बराबर जीरो, और कैसे निकाला जाता है, पहला वाला पद में तीसरा वाला पद को गुणा कर देते हैं और बीच वाले पद के मान के बराबर निकालते हैं, फिर कॉमन लेके आपको मान निकाल देते हैं, तो निकालिएगा तो दोनों आपको माइनस में ही आएगा, तो आपका दोनों ऋणात्मक हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी नंबर, यानी कि शून्य यानी कि अल्फा और बीटा का जो मान आएगा वह कैसा आएगा, तो आपको दोनों ऋणात्मक में ही आएगा। अगला देखिए, अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन जो है अपरिमेय संख्या। अपरिमेय कहने का मतलब क्या हो गया कि जो रूट में होना चाहिए, जिससे हम लोग पी बटा क्यू रूप में नहीं लिखें, वही ना होगा। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे रूट से इसे भी बाहर कर सकते हैं, इसे भी बाहर कर सकते हैं, इसे भी बाहर कर सकते हैं, लेकिन रूट सत्ताईस को बाहर कीजिएगा नहीं कर सकते हैं आप, रूट सत्ताईस को बाहर कर सकते हैं नहीं कर सकते। देखिए यहाँ पे एक सौ इक्कीस है तो ग्यारह में देखिए एक सौ इक्कीस है तो ग्यारह गुणे ग्यारह कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, एक सौ इक्कीस होता है, यानी कि ग्यारह तो बाहर आ गया, ये तो परिमेय संख्या हो गया है ना। उसी प्रकार से यहाँ पे क्या हो गया, एक सौ छियानवे दिया गया है, तो एक सौ छियानवे क्या लिख सकते हैं, चौदह गुना चौदह है ना, तो चौदह गुना चौदह लिखेंगे तो बारह हो जाएगा, यानी कि चौदह आ गया, तो चौदह बटा वन यानी कि लिख सकते हैं आप क्या चीज, पी बटे क्यू ग्रुप भी लिख सकते हैं, तो ये भी आपका हो जाएगा। आपका दो सौ नवासी है, इसे करिए कितना, सत्रह इंटू सत्रह है ना, रूट में सत्रह में सत्रह से गुणा कीजिएगा तो दो सौ नवासी हो जाएगा, और ये भी बाहर हो जाएगा यानी कि सत्रह हो जाएगा, तो ये बाहर हो गया तो ये परिमेय संख्या हो जाएगा, लेकिन रूट सत्ताईस बाहर नहीं हो सकता, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है वह कह रहा है कि बहुपद फाइव वाई स्क्वायर माइनस पच्चीस के शून्य ज्ञात कीजिए। तो ध्यान से देखिए, यहाँ पे शून्य ज्ञात करने के लिए क्या किया जाता है, फाइव वाई स्क्वायर माइनस पच्चीस शून्य यानी कि जीरो, तो फाइव वाई स्क्वायर बराबर पच्चीस, तो वाई स्क्वायर बराबर पच्चीस बटा क्या चीज, वाई स्क्वायर बराबर पच्चीस बटा क्या चीज, तो पांच, तो पांचा पच्चीस यानी कि पांच, तो वाई स्क्वायर बराबर पांच आ गया, वाई स्क्वायर बराबर पांच आ गया, तो वाई बराबर क्या होगा, रूट में पांच होगा, यानी कि एक यहाँ पे रूट में प्लस और माइनस दोनों में आता है, तो एक रूट पच्चीस पांच आएगा और एक रूट माइनस फाइव आएगा, तो प्लस फाइव रूट और माइनस फाइव रूट कहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन सी नंबर में दिया गया है, तो ऑप्शन सी आपका क्या होगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न कह रहा है कि एक द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग तथा गुणनफल जो है वह थ्री तथा माइनस चालीस है, तो द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे अक्सर यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे कह रहा है कि शून्यकों का योग और गुणनफल दे दिया गया है, यानी कि अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू दे दिया गया है तीन और अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू दे दिया गया है माइनस का चालीस दे दिया गया। आपको पता है तो फटाफट से बताते रहिएगा, ठीक है। आप देखिए ध्यान से यहाँ पे क्या कह रहा है, ओके।
चलिए यहाँ पे जो है आपको कह रहा है कि द्विघात बहुपद, तो द्विघात बहुपद का एक सूत्र होता है कि x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta होता है, ये आपका सूत्र होता है। समझ में आया? चलिए तो एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर माइनस का माइनस अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा का माइनस, मान कितना दिया गया, तीन दिया गया, यानी कि तीन में एक्स से गुणा करना तो कितना हो जाएगा, तीन एक्स हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अल्फा इंटू बीटा प्लस में, तो प्लस अल्फा इंटू बीटा दिया गया, तो अल्फा इंटू बीटा का मान दिया गया माइनस का चालीस, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो माइनस चालीस हो जाएगा, यानी कि x square minus three x minus चालीस। देखिए कहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो ऑप्शन आपका कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन ए नंबर में दिया गया है। तो जब भी यहाँ पे अंक अगर चेंज करके पूछा जाएगा तो आप बना लीजिएगा कि द्विघात बहुपद के, द्विघात बहुपद क्या होगा, वह सूत्र आपको हमने बता दिया। चलिए आगे बात करते हैं, एक साथ दो बार वीडियो देख लीजिएगा, एक बार एग्जाम से पहले एक बार और देख लीजिएगा तो बढ़िया से याद हो जाएगा, या एक दो दिन के बाद आप प्रैक्टिस करते हैं कि जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ना उसे मन से आप प्रैक्टिस कीजिए। ये आपका मॉडल पेपर आपके पास होगा, उसे निकालिए और सॉल्व करने का प्रयास कीजिए, जहां फंस जाते हैं वह आकर के इस चैनल से आप वीडियो देख लीजिए, ठीक है। एक से दो बार देखने के बाद से आप प्रयास कीजिए और यहाँ पे जो आपको मेथड समझ में आ जाएगा कि कैसे बनाया जा रहा है, तो आपसे कोई भी प्रश्न आएगा तो नहीं फंसेगा, ठीक है। दिक्कत ये होती है कि आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि युग, युग में समीकरण x plus two Y बराबर फोर और two x plus four y बराबर एट दिया गया है, तो इसका क्या होगा, एक हल होगा, दो हल होगा, कोई हल होगा, नहीं होगा, या फिर अनगिनत हल होगा। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम लोग याद करेंगे चीज ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू। अगर इस रूप का अगर हो जाएगा यानी कि तीनों मान बराबर आ जाएगा तो अनगिनत हल होगा। तो ध्यान से देखिए ए वन बटे ए टू का मतलब क्या हो गया, वन बटे क्या चीज टू, यानी कि ए वन का मान टू है और ए टू का मान कितना है, ए टू का मान कितना है, दो है, तो वन बटा टू बराबर बी वन बटा बी टू, तो बी वन का मान दो है, अब बी टू का मान चार है, उसके बाद सी वन बटा सी टू, तो चार बटे कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब देखिए इसको कटाइए तो वन बटा टू को वन बटा टू रहने देते हैं, दो बटे चार है तो इसको कटाएंगे तो वन बटा टू हो जाएगा, चार बटा आठ दिएगा तो चार बटे आठ में कटेगा तो कितना हो जाएगा, वन बटे टू हो जाएगा, है ना। तो यानी कि वन बटे टू बराबर वन बटे टू बराबर वन बटे टू आ रहा है, यानी कि सभी आपस में बराबर हो रहा है, तो इसका अनगिनत हल हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए इसी प्रकार से आप चेक कर लीजिएगा। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि यदि बहुपद x square plus x minus b के शून्य एक दूसरे के व्युत्क्रम हो तो बी का वैल्यू क्या होगा। अब देखिए व्युत्क्रम पूछ रहा है, यानी कहने का मतलब कह रहा है कि आप सभी जानते हैं कि द्विघात बहुपद के जो शून्यक होते हैं वो अल्फा और बीटा होता है, है ना। तो कह रहा है कि एक दूसरे के व्युत्क्रम है, यानी कि अल्फा बराबर वन बटे बीटा है, अल्फा बराबर क्या है वन बटे बीटा है, तो इसे आप सॉल्व कीजिए। तो अल्फा में वन से अल्फा में बीटा से कीजिएगा, अब तिर्यक गुणा होगा ना यहाँ पे, तो अल्फा बीटा में कीजिएगा तो अल्फा बीटा, और वन में वन से गुणा कीजिएगा तो वन, यानी कि अल्फा बीटा बराबर हो गया क्या चीज वन। तो अल्फा बीटा बराबर जब वन हो गया तो अल्फा बीटा बराबर आप जानते हैं कि तीसरा पद बटे पहला पद, यानी कि सी बटे, यानी कि तीसरा पद क्या है यहाँ पे माइनस बी है, तो माइनस बी बटे क्या चीज पहला पद, तो पहला पद वन है, बराबर क्या चीज हो जाएगा वन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आप तिर्यक गुणा कीजिए तो माइनस बी में वन से कीजिएगा तो हो जाएगा माइनस बी, और वन में वन से कीजिएगा हो जाएगा वन, यानी कि माइनस बी बराबर हो जाएगा वन, तो बी बराबर क्या हो जाएगा माइनस का वन हो जाएगा, क्योंकि जब यहाँ पे माइनस है तो ये माइनस पक्षांतरित हो जाएगा, तो बी बराबर हो जाएगा माइनस वन, तो माइनस वन कहाँ पे दिया गया है ऑप्शन नंबर बी में दिया गया। समझ में आ रहा है? तो इस प्रकार से क्वेश्चन बन जाएगा। अगला देखिए, अगला जो क्वेश्चन है वह कह रहा है कि अर्धवृत्त का कोण कितना होता है। अर्धवृत्त का कोण, तो देखिए अर्धवृत्त का जो कोण होता है वह 90 डिग्री का होता है। जो वृत्त हो गया, वृत्त इस प्रकार होता है, और कह रहा है कि अर्धवृत्त हो इसमें से, है ना, यानी आधा हो तो आधा का क्या होता है 90 डिग्री होता है, तो 90 डिग्री पर आपको टिक कर देना है, ये चीज आपको याद करके रखनी है, है ना। चलिए आगे बात करते हैं। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है कि द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो, जहां ए बराबर नहीं हो जीरो के वास्तविक मूल नहीं है, यदि वास्तविक मूल नहीं है, वास्तविक नहीं है यानी कि मतलब हो गया कि वह अवास्तविक होना चाहिए। तो अवास्तविक कहने का मतलब क्या हो गया कि जो डी का जो हम लोग का वैल्यू आ रहा है, जो डी का वैल्यू आ रहा है वो छोटा होना चाहिए किससे, जीरो से, यानी कि डी का मान माइनस में आ जाना चाहिए। तो डी का जब वैल्यू माइनस में आ जाना चाहिए तो आप सभी जानते हैं डी बराबर होता है b square minus four a c, और तो अब यहाँ पे डी के बदले हमने इतना लिख लिया, डी के बदले ये सूत्र होता है हमने लिखा, और फिर इस वाले सिंबल को हम लोग लगा देंगे इस तरह से, और फिर लगा देंगे जीरो। तो देखिए कि ये वाला जो है आपको कहाँ पे दिया गया है, b square minus four a c और छोटा हो किसे, जीरो से, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए,
आप भी चाहते हैं ऑनलाइन लर्निंग ऐप आपको अपनी भाषा में सिखाए, तो आज आपको एक ऐसी ऐप बताने वाले हैं जो सीबीएसई या अन्य स्टेट बोर्ड के साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक कराने का भरोसा दिलाता है। इसके लिए आज आपको हम डेली लर्न एजुकेशन प्लेटफॉर्म के बारे में बताना चाहेंगे जो डेली हंट के द्वारा तैयार किया गया है। इसकी सबसे बड़ी खूबी बड़े शहरों के साथ साथ छोटे शहरों को लेकर ग्रामीण भागों तक अच्छी क्वालिटी पहुंचाने का काम करता है। यहाँ पर अंग्रेजी ही नहीं बल्कि हिंदी में भी आप पढ़ाई कर सकते हैं। डेली लर्न के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर पाँच सौ से अधिक कोर्सेज उपलब्ध है जो काफी सारी फ्री है। साथ ही जेईई नीट की बेहतरीन तैयारी के लिए आज ही स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए रजिस्टर्ड हो सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है।
अगला नंबर प्रश्न देखिए कह रहा है कि यदि अल्फा तथा बीटा समीकरण two x square minus x minus six बराबर जीरो के मूल हो तो वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू निकालिए। इसको निकालने के लिए ध्यान दीजिए क्या करना होता है, अल्फा प्लस बीटा का सबसे पहले निकालना होता है और अल्फा इंटू बीटा निकालना होता है, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी बटा ए, तो यहाँ पे बी का माइनस का मान जो है वह पहले से ही माइनस है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि वन और ए, ए का वैल्यू दो है, तो यानी कि वन बटा टू हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो है वहाँ पे आपको अल्फा इंटू बीटा निकालना है तो सी बटे होता है, तो सी का मान क्या है, माइनस का सिक्स है, और माइनस का सिक्स बटा ए, तो ए का वैल्यू दो है, तो यानी कटाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री आ जाएगा, यानी कि अल्फा प्लस बीटा वन बटा दो आया और अल्फा इंटू बीटा माइनस का थ्री आया। ये बात आप याद करके रखिए। अब इसके बाद से हमको निकालना है किस चीज के, तो वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे जब इसे हम एलसीएम करेंगे तो अल्फा बीटा हो जाएगा, अल्फा से अल्फा कट जाएगा, बच जाएगा ऊपर बीटा, और बीटा से बीटा कट जाएगा, बच जाएगा यहाँ पे अल्फा, ठीक है। अब देखिए अल्फा प्लस बीटा चाहे बीटा प्लस अल्फा का मान हमने क्या निकाला था, वन बटे टू निकाला था, ठीक है। अब देखिए इसके नीचे हमने रख दिया बाटा। अब अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू हमने क्या निकाला था, माइनस का तीन निकाला था, ये निकाला था ना, तो माइनस का तीन निकाला था। मान लीजिए यहाँ पे अब माइनस का तीन लगा था, यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ पे वन लिख सकते हैं हम लोग। बेसिकली बात ये है कि यहाँ पे वन इसलिए लिख रहा है क्योंकि यह भाग में हो गया, जिससे गुणा में चेंज करना पड़ेगा, करे, कर, करना पड़ेगा ना। तो ध्यान से देखिए जब इसे हम लोग गुणा में चेंज करेंगे तो वन बटा टू गुने यहाँ ऊपर का नीचे चला जाएगा, है ना, ए, ए, नीचे का ऊपर चला जाएगा, यानी कि नीचे वन है तो ऊपर वन बटे और नीचे अब ये माइनस का थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए वन में वन से गुणा कीजिएगा तो हो जाएगा वन, और दो में माइनस तीन से गुणा कीजिएगा हो जाएगा माइनस का छह, यानी कि वन बटे माइनस का छह ऑप्शन कहाँ पे दिया गया है, तो वन बटे माइनस का छह जो ऑप्शन दिया गया है वो ऑप्शन डी नंबर में दिया गया है, तो डी नंबर जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। समझ में आया? चलिए आगे बात करते हैं। इस प्रकार से ये क्वेश्चन बनता है, तो यहाँ पे मान चेंज करके देगा तो आप फटाफट से बना लीजिएगा। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि समानांतर श्रेणी माइनस तीन कमा चार कमा ग्यारह कमा अठारह डॉट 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 का इक्कीसवां पद क्या होगा। तो आपको इसको बनाने के लिए एक ट्रिक बताए थे, जब भी कोई भी पद पूछेगा तो आपको क्या करना है, ए लिख देना है और प्लस लिख देना है, और जो पद पूछेगा मतलब जितना पद पूछेगा उसमें से एक घटा करके और उतना में डी से गुणा कर दीजिएगा, यानी कि इक्कीस पूछ रहा है तो बीस और डी से गुणा कर दीजिएगा, यानी कि ए प्लस ट्वेंटी डी, यानी कि ए प्लस बीस डी लिख दीजिएगा। तो ए का वैल्यू समानांतर श्रेणी में सबसे पहला वाला होता है, तो माइनस का तीन हो गया, प्लस यहाँ पे डी का, यहाँ पे ट्वेंटी तो ट्वेंटी, और डी का वैल्यू क्या होगा, तो तीसरा पद में से, दूसरा पद में से पहला पद घटता है, यानी कि चार में से कितना माइनस तीन घटाएंगे तो माइनस माइनस प्लस होएगा, यानी कि सात हो जाएगा, तो गुने सात हो गया। अब देखिए यहाँ पे माइनस तीन आप बीस में सात से गुणा करेंगे तो एक सौ हो जाएगा चालीस, क्योंकि सात दूनी चौदह तो हो जाएगा एक सौ चालीस, एक सौ चालीस हो गया। तो माइनस में तीन है और एक सौ चालीस हो गया, कितना हो जाएगा अब एक सौ सैंतीस हो जाएगा ना। तो एक सौ सैंतीस देखिए कहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो एक सौ सैंतीस जो दिया गया है वो आपका ऑप्शन डी नंबर में दिया गया है, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर ऑप्शन आपको यहाँ पे जो है अंक चेंज करके पूछता है तो फटाफट से आप बना दीजिएगा। अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्विघात समीकरण है। इसमें से द्विघात समीकरण कौन है? अब द्विघात समीकरण कौन होता है? जो कि एक्स स्क्वायर के रूप में आना चाहिए, वही ना होता है आपका द्विघात समीकरण। तो देखिए, तो यहाँ पे ध्यान से देख रहे हैं तो ये रूट वाला है, ये तो होगा नहीं। ये जो है एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर गुणा करेंगे तो फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माने एक्स का पावर फोर जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर नहीं होगा, एक्स का पावर फोर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर मतलब इसको भी सॉल्व करेंगे तो ये कट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर आएगा ही नहीं। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक्स क्यू दिया गया है और ये जो मान दिया गया है वो, वो एक्स माइनस वन का क्यू दिया गया है। तो यहाँ पे जब क्यू आएगा और बराबर के इस साइड क्यू है और बराबर के इस साइड क्यू आएगा, तो क्यू से क्यू कट जाएगा, यानी कि बचेगा क्या चीज, एक्स स्क्वायर वाला पद, तो एक्स स्क्वायर वाला पद बचेगा, तो यही आपका क्या है, द्विघात समीकरण है। नहीं अगर समझ में आ रहा है तो इसे सॉल्व कर लीजिएगा। X cube minus x square को एक्स माइनस वन के होल क्यू जो दिया गया है, यानी कि एक्स माइनस वन का जो यहाँ पे बायां पक्ष दिया गया है ना, दायां पक्ष, तो दायां पक्ष को आप क्या कीजिएगा, सॉल्व कर लीजिएगा किस पे, ए माइनस बी के होल क्यूब पे फार्मूला पे तोड़ लीजिएगा, तो आपका यह द्विघात समीकरण के रूप में आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका ए होगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि समानांतर श्रेणी अस्सी कमा छिहत्तर कमा बहत्तर कमा अठहत्तर डॉट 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 का कौन सा पद शून्य होगा? कौन सा पद शून्य होगा, यानी कि ए एन बराबर हो जाएगा जीरो, है ना। तो ए एन बराबर जब जीरो हो गया तो यानी कि A plus N minus one into D बराबर जीरो हम लिख सकते हैं, क्योंकि ए एन का सूत्र ही होता है। तो ए का वैल्यू यहाँ पे हम लोग दिया है अस्सी प्लस तो प्लस एन का वैल्यू निकालना ही है, तो वन का एन का एन और वन का वन, डी का वैल्यू क्या हो जाएगा, छिहत्तर में से आपका अस्सी जाएगा तो माइनस का चार, तो माइनस का चार बराबर हो जाएगा जीरो, क्या हो गया जीरो। अब देखिए यहाँ से अस्सी का अस्सी, आप यहाँ पे एन में आप माइनस फोर से गुणा करेंगे तो माइनस फोर एन हो जाएगा, और फिर यहाँ पे माइनस चार में वन से गुणा करेंगे क्योंकि रूट ये कोष्टक के बाहर है तो सब में गुणा होगा, तो यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि फोर हो जाएगा, फोर बराबर क्या हो गया जीरो। अब देखिए अस्सी में चार से गुणा, ये अस्सी और चार कितना हो जाएगा चौरासी, और चौरासी माइनस फोर एन बराबर जीरो, यानी कि चौरासी, यहाँ से देखिए चौरासी माइनस फोर एन बराबर हो जाएगा जीरो, तो चौरासी बराबर हो जाएगा फोर एन, यानी कि एन बराबर क्या हो जाएगा चौरासी बट्टे कितना चीज, तो आपका चार, तो इक्कीस चौका चौरासी है ना, तो इक्कीसवां पद आपका हो जाएगा, तो इक्कीसवां पद क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि एन का वैल्यू क्या निकला इक्कीस, तो इक्कीसवां पद आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि यदि समानांतर श्रेणी का सामान्य पद सिक्स माइनस फोर एन तो इसका सारवंतर क्या होगा? इसका सारवंतर बताना है। देखिए सारवंतर क्या होगा, ध्यान से देखिए। सबसे पहले तो आपको सारवंतर ज्ञात करने के लिए आपको इसे एपी में लाना होगा। तो एपी में लाने के लिए आप एन के बदले one two three four five dot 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 कुछ भी मानिए। तो सबसे पहले हम लोग मानते हैं यहाँ पे एपी निकालने के लिए सबसे पहले मानते हैं ए एन बराबर वन, तो six minus four into one मानेंगे। तो यहाँ पे सिक्स में फोर से गुणा करने हो जाएगा सिक्स, नहीं सिक्स का सिक्स माइनस फोर में वन से गुणा हो जाएगा फोर, यानी कि हो जाएगा सिक्स में से फोर चला गया तो हो जाएगा दो, यानी कि पहला पद आ गया हम सभी का क्या चीज दो। अब इसके बाद से जो यहाँ पे जो मान दिया गया आप यहाँ पे दो रखेंगे, क्योंकि वन रख लिए तो छह का छह और यहाँ पे चार दूनी अब हो गया आठ। अब देखिए यहाँ पे छह अब बाहर चल जाएगा, अब बचेगा यहाँ पे माइनस टू, यानी एक पद आ गया माइनस का टू। अब इसके बाद से मान लीजिए डॉट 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 कोई भी पद आ गया, क्योंकि सारबंतर निकालने के केवल दो ही पद चाहिए हम लोगों को, तो यहाँ पे माइनस टू और टू आ गया, दो पद आ गया, तो दूसरा पद में से पहला पर घटा देते हैं, तो दूसरा पद दिया गया माइनस टू और पहला पद दिया गया दो, यानी कि माइनस दो में से दो को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का चार आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये भी माइनस में है और ये भी माइनस में है, तो ये तो दोनों जुड़ जाएगा ना, तो माइनस का चार आ जाएगा। तो माइनस का चार कहाँ पे दिया गया, तो ऑप्शन आपका सी नंबर में दिया गया है, तो ऑप्शन आपका सी क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए आगे बात करते हैं। अगला देखिए जो प्रश्न हम सभी का है वो प्रश्न हम सभी क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन समानांतर श्रेणी में है। अब समानांतर श्रेणी में कौन होता है, जो D1 और D2 बराबर होता है, यानी कि सारबंतर का पहला और सारबंतर दूसरा दोनों आपस में बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए कि दोनों जो है वह आपस में कौन बराबर है। बाईस नंबर जो प्रश्न दिया गया है ये आपको चार ऑप्शन दिया गया है, तो आप देखिएगा ऑप्शन सी नंबर में कि वन बटे दो, क्योंकि दूसरा पद वन बटे दो है, दूसरा पद में से पहला पद घटाइए तीन बटा दो को, तो जब वन बटा दो में तीन बटा दो को घटेगा तो क्या होगा, यहाँ पे दो तो दो हो जाएगा एलसीएम। आ देखिए वन और माइनस तीन हो जाएगा, तो वन में से आप घटाइएगा माइनस को थ्री को, तो माइनस दो बटे क्या उतना का दो होगा, यानी कि कट जाएगा क्या, माइनस वन आएगा, यहाँ पे माइनस वन आ गया। अब देखिए अब यहाँ पे तीसरा पद में से दूसरा पद घटाइए तो तीसरा पद क्या है, माइनस वन बटा टू, अब माइनस घटाना है आपको वन बटे टू। अब देखिए यहाँ पे हो गया दो का दो एलसीएम करेंगे दो, और दो से दो कट जाएगा हो जाएगा माइनस का वन, और फिर यहाँ पे दो से दो कट जाएगा फिर बचेगा क्या चीज, माइनस का वन। यहाँ पे माइनस का वन और माइनस का वन माइनस का टू हो गया, यहाँ पे टू हो गया, तो इसको घटाइएगा तो फिर आ गया माइनस का वन, यानी कि यहाँ पे जो मान है डी वन बराबर डी टू निकल गया। इस प्रकार से यह क्या है, यह एपी में है। इस प्रकार क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला देखिए काफी शानदार क्वेश्चन है कि मूल बिंदु के नियामक कौन होते हैं, तो मूल बिंदु का नियामक जो होता है जीरो कमा जीरो होता है, और याद करके रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधा आपका परीक्षा में पूछा जा सकता है, है ना, डी हो जाएगा। बाबू इतना मेहनत से बताया जा रहा है तो लाइक अभी तक नहीं किया लाइक कर दीजिए, और चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर दीजिए। काफी मेहनत से आपको बताया जा रहा है, एक एक पॉइंट को बताया जा रहा है, जिससे कि दिक्कत आपको परीक्षा में आए अगर अंक चेंज करके आता है तो। तो लाइक कीजिए, सपोर्ट कीजिए, हम आपका सपोर्ट करेंगे, आप हमारा सपोर्ट कीजिए, बहुत ही अच्छा मजा आएगा। अगला देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि यदि त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज पीक्यूआर तथा क्यूआर बटा बीसी है, क्यूआर बटा बीसी बराबर का दो बटा तीन दिया गया है, तो एरिया त्रिभुज पीक्यूआर बटा एरिया त्रिभुज एबीसी का वैल्यू कितना होता है। तो देखिए जब भी आपसे पूछेगा एरिया त्रिभुज एबीसी, एरिया त्रिभुज पीक्यूआर बटा एरिया त्रिभुज एबीसी, तो कुछ आपको नहीं करना है, ये दो दोनों जो संख्या दी गई है इसको स्क्वायर कर देना है। तो दो का स्क्वायर कीजिएगा तो हो जाएगा कितना, दो का स्क्वायर कीजिएगा हो जाएगा चार, अब बटा तीन का स्क्वायर कीजिएगा हो जाएगा नौ, यानी कि चार बटा नौ। तो चार बटा नौ कहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन आपका ई नंबर में दिया गया। कभी भी ऐसा पूछेगा तो आपको ये ट्रिक लगा देना। अब ऐसे आप त्रिभुज वाले पे आप सूत्र बनेगा तो काफी दिक्कत हो जाएगा, और आपका ऑब्जेक्टिव है जितना जल्दी आप कोशिश कीजिए बनने का तो बन जाएगा। अब देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, काफी शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि वन सेकेंड, चलिए क्वेश्चन कह रहा है कि दी गई आकृति में x का वैल्यू ज्ञात कीजिए। यहाँ पे x है और यहाँ पे x का वैल्यू ज्ञात करना है, ध्यान से समझिए। यहाँ पे 60 दे दिया गया, यहाँ पे आपको 50 दे दिया गया है, तो ये आपका तो एक त्रिभुज हो गया कंप्लीट। तो त्रिभुज में आप जानते हैं कि त्रिभुज के अंतःकोणों का योगफल जो होता है वह 180 डिग्री होता है, बिल्कुल सही। अब देखिए 180 डिग्री होता है, यानी कि इसका मान 60 है, इसका मान आपका 80 है, तो इसका मान मान लेते हैं हम लोग एक्स। तो यहाँ पे जो है वह 60 प्लस पचास अब प्लस यहाँ पे कुछ नहीं तो एक्स मान है तो एक्स अब बराबर एक सौ अस्सी होगा ना, क्योंकि त्रिभुज के अंतःकोणों का योगफल एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो पचास गो और साठ गो का होता है एक सौ दस हो, एक सौ दस प्लस एक्स बराबर एक सौ अस्सी डिग्री हो गया, यानी कि एक सौ दस प्लस एक्स बराबर 180 डिग्री, तो एक सौ, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा 180 माइनस का 110। तो 180 माइनस का 110 जब आप घटाइएगा तो बिल्कुल जो होगा इसका करेक्ट उत्तर क्या होगा 70 होगा ना, क्योंकि 70 को और 110 को 180 होता है, तो 70 आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका 70 हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका 70 हो जाएगा। तो 70 हो जाएगा तो यहाँ का वैल्यू नहीं पूछ रहा है, यहाँ का वैल्यू पूछ रहा है एक्स का। तो देखिए आप सभी जानते हैं कि यह शीर्षाभिमुख कोण से क्या होता है कि आपस में मान बराबर होता है, तो यहाँ अगर 70 डिग्री आ गया है तो इसका भी मान 70 डिग्री होगा, यानी कि ऑप्शन आपका सी नंबर बिल्कुल सही होगा। समझ में आ रहा है? देखिए कैसे घुमा करके क्वेश्चन दिया गया है और ऐसे ही घुमा करके परीक्षा में पूछा जाएगा आपसे। तो ये सभी प्रोसेस, ये सभी मेथड आपको को पता होगा तभी तो आप बना पाइएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि बिंदु ये जीरो कामा सिक्स तथा आठ कामा जीरो को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक क्या होगा। अब देखिए नियामक ज्ञात करने के लिए क्या क्या किया जाता है, ध्यान से समझिए। काफी छोटा सा आपको ट्रिक बताते हैं। देखिए जो ये दो बिंदु दिया गया ना, तो पहले वाला जो बिंदु दिया गया है इसमें का और इसमें का जो पहले वाला दिया गया उसको जोड़ लीजिए। तो जीरो को और आठ को जोड़िएगा और इसको बटा दो से भाग दे दीजिएगा। तो जीरो में आठ को हो जाएगा आठ, आठ बटा दो कितना हो जाएगा चार, यानी कि एक बिंदु निकला चार। और दूसरा निकालने के क्या किया, जो इसमें का अंतिम है इसमें का अंतिम उसको जोड़ करके दो से भाग दे दीजिए। तो छह जीरो बटा दो, तो छह और जीरो कितना हो जाएगा छह और बटा दो कितना हो जाएगा तीन। तो एक, एक आया था चार, एक आया था तीन, तो क्या हो जाएगा चार कमा तीन, तो चार कमा तीन कहाँ है ऑप्शन नंबर डी नंबर में, तो डी नंबर सही हो जाएगा। कुछ भी नहीं सोचना है, इसमें का पहला इसमें का पहला जोड़ करके दो से भाग देना है, फिर इसमें का पहला और इसमें का पहला जोड़ करके दो से भाग दे देना, आपका आंसर आ जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदु चार कमा छह और आठ कमा दो के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। अब देखिए दूरी ज्ञात करने के लिए क्या होता है, under root x two minus x one के whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर होता है। बिल्कुल, तो यहाँ पहले वाला बिंदु में एक्स वन वाई वन का मान रहता है और दूसरे वाला बिंदु में एक्स टू और वाई टू का मान रहता है। तो यहाँ पे एक्स टू का वैल्यू कितना है आठ है, तो आठ में से आपको पहला वाला मान घटाना है यानी कि चार, तो आठ में से चार को घटाइए कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा चार का स्क्वायर। यहाँ पे कंप्लीट, यहाँ पे ध्यान से समझ लीजिए, इसको यहाँ पे घटा करके हम बना देते हैं, ठीक है, आप सॉल्व कर लीजिएगा। आठ में से चार घटेगा चार, चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह प्लस दो में से छह को घटाएगा तो हो जाएगा माइनस चार, माइनस चार का स्क्वायर कीजिएगा हो जाएगा प्लस का सोलह, तो हो जाएगा प्लस सोलह, तो सोलह सोलह हो गया कितना बत्तीस, रूट का कितना हो गया बत्तीस हो गया। जब रूट का बत्तीस आ गया तो रूट को बत्तीस आ गया तो रूट को बाहर कर दीजिए आप रूट को, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा चार रूट दो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे two into two into two into two into two लिख सकते हैं। यहाँ पे दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस लिख सकते हैं। तो दो में से एक बाहर जाता है, ये को संख्या इसमें से बाहर हो जाएगा, ये इसमें से बाहर हो जाएगा, यानी कि दो को बाहर हो गया दो गुणे दो, है ना, और रूट दो दो मतलब कि अंदर ही है, तो दो में दो से गुणे के जो हो जाएगा चार, रूट दो, तो चार रूट दो ना होगा, तो चार रूट दो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, काफी आसान क्वेश्चन है। यहाँ पे कह रहा है कि साइन स्क्वायर साठ डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर साठ डिग्री का मान क्या होगा। काफी बच्चे सोच में पड़ जाएगा अरे यार इसका मान क्या होगा जी, इसको कैसे बनाएंगे, लगता है कि इसको हमको मान रख के बनाना होगा, मान रख के नहीं बनाना होगा। आपको पता है कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, तो यानी कि थीटा का मान बराबर होता है तब वन होता है। तो यहाँ पे भी साठ दिया गया है, यहाँ पे भी साठ दिया गया है, तो इसका मतलब यही ना रूल लागू होगा कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन, तो साइन स्क्वायर साठ डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर साठ डिग्री बराबर क्या हो जाएगा वन, तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी नंबर। समझ में आया? कुछ भी नहीं करना, ध्यान से देखिए, बस आपको दिमाग लगाना है। इसीलिए कह रहे हैं कि जो मेथड हम आपको बता रहे हैं ध्यान से समझते जाइए क्या क्या हम कह रहे हैं।
है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि यदि रैखिक समीकरण का युग्म संगत हो तो रे-, तो रेखाएं क्या होगी। संगत कब होता है, इसका मतलब संगत हो जाएगा यानी कि अद्वितीय होता है तभी ना संगत होगा, तो अद्वितीय होगा यानी कि उसका क्या होगा, प्रतिच्छेदी रेखा या संपाती रेखा होगा। इसको काफी बढ़िया से बाबू पढ़िएगा, कब संपाती रेखा होता है, कब असंगत होता है, कब अविरोधी होता है, कब विरोधी होता है, इसके बारे में पढ़िएगा। किसी किसी का एक ही नाम दो दो बार है तो इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए। दो चरण वाला रैखिक समीकरण का एक हम अपने वीडियो आपको वीडियो हम बना करके दिए हुए हैं, उस वीडियो को कंप्लीट जो बच्चा देख लेगा उसको दिक्कत नहीं होगा, तो वीडियो देख लीजिएगा। चलिए, तो अभी तक जो बच्चे लाइक नहीं किया, लाइक करने में कंजूसी मत कीजिए, इतना मजा आ रहा है आप सभी को पढ़ने में, सारी चीज समझ में आ रही है तो लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए। और चैनल पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तब तक आपको आगे से वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, नहीं आपको वीडियो नहीं मिल पाएगी। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदु माइनस छह कमा माइनस छह कमा माइनस पांच बटा दो किस पाद में है, किस पाद का मतलब हो गया किस चतुर्थांश में है, पाद कहे तो चतुर्थांश कहे तो बात वही है। तो देखिए जब भी कोई संख्या दोनों माइनस में आ जाए तो वो आपका जो होती है, यहाँ पे अंक से कोई मतलब नहीं है, आपको चेक करना है कि क्या वो संख्या दोनों माइनस में है, अगर दोनों माइनस में होगा तो तृतीय पाद में होगा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। चलिए बिल्कुल अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है। अगला जो प्रश्न है वो कह रहा है, ध्यान से समझिएगा कि त्रिभुज पी क्यू आर में भुजा क्यू आर को एस तक बढ़ाया, इस प्रकार बढ़ाया गया है कि कोण पी आर एस को एस जो है एक सौ बीस डिग्री है और कोण क्यू पी आर जो है वह तिरसठ डिग्री है, तो कोण पी क्यू आर का वैल्यू कितना होगा। ध्यान से समझिए, ये मान लीजिए कि एक प्रकार का त्रिभुज बन गया, ठीक है, इसको मान लें हम लोग पी क्यू आर। कह रहा है कि क्यू आर को एस तक बढ़ाया गया, यानी कि क्यू आर वाला जो ये भुजा है ना इसको एस तक बढ़ा दिया गया, तो एस हम लोग मान लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब कह रहा है कि कोण पी आर एस, कोण यहाँ पे पी आर एस यानी कि ये वाला, ये वाला दिया गया है 120, ठीक है। कह रहा है कि कोण Q P R, Q P R ये वाला, ये वाला दिया गया है तिरसठ डिग्री। आप पूछ रहा है क्या चीज, कोण पी क्यू आर, कोण पी, ये आपका पी है, पी क्यू आर यानी कि ये वाला पूछ रहा है। तो ध्यान से देखिए कैसे बनेगा। यहाँ पे देखिए ये जो बढ़ाया गया है एस तक बढ़ाया गया है, तो आप सभी जानते हैं कि लंबी सीधी रेखा पे जो होती है वह 180 डिग्री का कोण बनता है, तो यानी कि ये आपका बीस, एक सौ बीस दिया गया है, तो ये वाला आपको बनाएगा, यानी कि मान लेते हैं ये वाला एक्स हो गया, तो यानी कि 120 में कितना जोड़ेंगे ताकि 180 हो जाएगा, क्योंकि एक सीधी रेखा पे 180 डिग्री कोण बनता है ना, तो इस पे 180 डिग्री बनेगा तो एक सौ बीस है, वो कितना है, कितना बनेगा, यानी कि 180 में से आपको मान लीजिए कितना घटेगा ताकि 120 आ जाएगा, आपका कितना आएगा, मतलब 180 में से घटेगा कितना आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा 60 हो जाएगा ना, साठ बीस अस्सी, यानी कि ओह यहाँ पे त्रिभुज था, एक मिनट रुकिए, ये आपका त्रिभुज हो गया, ध्यान से समझिएगा, ये एस तक बढ़ाया गया है, पी क्यू आर और एस है। यहाँ पे त्रिभुज का, यहाँ पे 120 डिग्री दिया गया है, तो यहाँ पे एक सीधी रेखा पे 180 डिग्री का बनता है, तो यहाँ पे जब 120 है तो यहाँ पे 60 बनेगा तभी ना 120 होगा, एक 60 को और 120 को 180 हो गया, चलिए 180 हो गया। यहाँ पे वैल्यू आपको दे दिया गया है, कितना दे दिया गया है, तो तिरसठ दे दिया गया है, तो यानी कि अब यहाँ का एक त्रिभुज का एक, एक कोण मिल गया तिरसठ और एक कोण मिल गया कि साठ, और एक कोण निकालना है, तो आप सभी जानते हैं कि कंप्लीट त्रिभुज में 180 डिग्री का आपको अंतःकोण होता है, तो 180 डिग्री यानी कि तिरसठ को साठ को जोड़ करके यहाँ पे एक्स मान लीजिए, यानी कि तिरसठ प्लस एक्स और प्लस साठ बराबर एक सौ अस्सी, क्योंकि त्रिभुज के अंतःकोण का फल एक सौ अस्सी डिग्री होता है। आप देखिए तिरसठ को साठ को कितना होता है, एक सौ तेईस, एक सौ तेईस प्लस एक्स बराबर कितना हो गया, एक सौ अस्सी हो गया। अब देखिए, अब एक सौ अस्सी जो है, वन, वन सेकेंड, एक सौ तेईस यहाँ पे लिख देते हैं एक बार और, बराबर एक सौ अस्सी, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तेईस, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तेईस होगा ना। तो यहाँ पे देखिए दस में से तीन घटेगा कितना होगा, सात, यहाँ पे हो गया एक, जब आप ये ले लेंगे अंक एक ले लेंगे तो सात हो जाएगा, सात में से दो गया तो कितना बचेगा, पांच, और एक एक तो घट जाएगा, हो जाएगा जीरो, यानी कि संतावन डिग्री। तो संतावन डिग्री कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर बी में है। समझ में आया? बिल्कुल। अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला है कि यदि किसी त्रिभुज के कोण का समद्विभाजक विपरीत भुजा को समद्विभा-, समद्विभाजित करता है तो त्रिभुज क्या होगा। तो देखिए वह त्रिभुज होगा आपको समद्विबाहु त्रिभुज, तो याद कर लीजिए कि वो समद्विबाहु होगा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, अब चलिए आगे बात करते हैं, कहिएगा तो उसके बारे में भी समझा देंगे कि वो कैसे बनेगा। यहाँ पे अगला प्रश्न कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में डीई समानांतर बीसी है और एडी बराबर बीडी है, एडी बटा डीबी है, एडी बटा डीबी है, डीबी बराबर जो है वह दो बटा तीन है, तो एई बटा ईसी का वैल्यू आपको बताना है। क्या बताना है? यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे मान लीजिए एक त्रिभुज हो गया, यहाँ पे ए बी सी हो गया और डी ई समानांतर, यहाँ पे डी ई समानांतर क्या है, बी सी, यानी कि इसके समानांतर ये है। कह रहा है कि ये ए डी यानी कि ए डी दो बटा तीन है, यानी कि ए डी बटा डी बी है, बी डी तीन है, तो इसका इसका वैल्यू पूछ रहा है। तो आप सभी जानते हैं थेल्स के अनुसार कि इसका जितना मान होगा इसका होगा, इसका मान होगा जितना होगा, यानी कि दो बटा तीन हो जाएगा। तो दो बटा तीन कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, तो ऑप्शन बी हो गया। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। अगला जो प्रश्न है वह कह रहा है कि यदि त्रिभुज एबीसी तथा डी ई एफ में ए बी बटा डी ई बराबर बीसी बटा एफ डी हो तो समरूप त्रिभुज में होंगे तब। अब देखिए यहाँ पे एक आप मान लीजिए वो ये त्रिभुज है और एक मान लीजिए वो ये त्रिभुज है। यहाँ पे कह रहा है ए बी सी वाला त्रिभुज है, यहाँ पे डी ई एफ वाला त्रिभुज है, ठीक है। कह रहा है कि ए बी बटा डी है, यानी कि इसके बटा, माने ई वाला रेखा है इसके बटा में है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि बी सी यानी कि ए वाला जो है वह एफ डी है, एफ डी है इसके वाला है। तो कह रहा है कि यहाँ पे जो समरूप त्रिभुज कौन होंगे, तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ वाला जो आपका मान होगा, यहाँ वाला जो मान होगा वो यहाँ वाला मान होगा, यानी कि कोण बी बराबर कोण ई होना चाहिए। तो कोण बी बराबर कोण ई क्या हुआ, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है। कहाँ है, ऑप्शन बी। अगला देखिए, अगला प्रश्न हमसे भी क्या कह रहा है कि दी गई आकृति में यहाँ पे पी क्यू जो है वो जीरो केंद्र वाले केंद्र की स्पर्श रेखा है, यदि ओ क्यू बराबर तीन सेंटीमीटर और पी क्यू बराबर चार सेंटीमीटर तो ओ पी का वैल्यू ज्ञात करना है। ध्यान से देखिए, समझिए यहाँ पे क्या कह रहा है। यहाँ पे कह रहा है कि ओ क्यू, ओ और क्यू यानी कि यहाँ पे तीन दे दिया गया है, पी क्यू, पी और क्यू यानी कि ए दे दिया गया आपका चार, तो इसका वैल्यू निकालना है। किसका निकालना वैल्यू, तो इसका आपका वैल्यू निकाल देना है, तो फटाफट से निकल जाएगा। कैसे निकलेगा, तो ध्यान से समझने का आप प्रयास कीजिए। देखिए ध्यान से, यहाँ पे जो है आपको लंब दे दिया गया है, आधार दे दिया गया है, यहाँ पे कोण नहीं दिया गया। तो कोण का फॉर्मूला क्या होता है, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, यानी कि तीन का स्क्वायर और चार का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर कितना, नौ और चार का स्क्वायर सोलह, तो सोलह नौ कितना पच्चीस, यानी कि रूट में आ गया कितना पच्चीस, तो पच्चीस को बाहर कीजिए कितना होगा पांच, तो पांच देखिए ऑप्शन कहाँ पे दिया गया, बिल्कुल ऑप्शन आपका सी नंबर में दिया गया, तो ऑप्शन सी आपका समझ में आ रहा है। चलिए अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि एक्स अक्ष से बिंदु पी आठ कमा बारह की दूरी बताइए। एक्स अक्ष से, एक्स अक्ष से पूछ रहा है तो इसका मतलब कि एक्स अक्ष से यानी कि आपका बारह हो जाएगा। एक्स अक्ष से पूछ रहा है तो एक्स अक्ष का आपका बारह हो जाएगा और वाई अक्ष से पूछा तो आठ हो जाता। तो यहाँ पे एक्स अक्ष से पूछ रहा है क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक है। चलिए एक्स अक्ष के बारे में आप जानते भी होंगे। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है कि वृत्त के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा और उस बिंदु से जाने वाली त्रिज्या के बीच का जो कोण बना हुआ कोण होता है वह क्या होता है, इस प्रकार से, है ना। कह रहा है कि वृत्त के किसी, किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु से होकर जाने वाली त्रिज्या का, यहाँ पे हो गया त्रिज्या जाने का क्या होता है, नब्बे डिग्री होता है, तो नब्बे डिग्री आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी नंबर। अगला देखिए, अगला जो प्रश्न कह रहा है कि दी गई आकृति में, यानी कि आकृति आपको दी गई है, कह रहा है टीपी और टीक्यू दो स्पर्श रेखा है, ओ केंद्र वाले वृत्त पर इस प्रकार है कि कोण पी टी क्यू बराबर पचास है, तो कोण पी ओ क्यू बराबर बताना। अच्छा देखिए ध्यान से समझिए, यहाँ पे ध्यान से समझिए, कह रहा है कि P T P, P T, P T P Q, P T Q, P T Q यहाँ पे दिया गया पचास, तो मान लो यहाँ पे पचास हो गया। कह रहा है कि कोण पी ओ क्यू यानी कि इस पूरे वाला का मान बताना। तो ध्यान से देखिए, ये वाला जो आपका, ध्यान से देखिए यहाँ पे समझिए, यहाँ पे एक हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, एक यहाँ पे रचना कर देते हैं, एक हम लोग लकीर खींच देते हैं। यहाँ पे आपका जो पचास दिया गया था टोटल, तो जब आपको इसको आधा कर दिए, समद्विभाजित हमने कर दिए, दो, दो भागों में से बांट दिए, तो पचास तो पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस हो गया, ठीक है। कितना हो गया जी, पच्चीस हो गया, यानी कि जो ये ऊपर वाला मनवा जो दिया गया ना वो पच्चीस हो गया, ठीक है। अब पच्चीस हो गया ये। यहाँ पे आप जानते हैं कि जो वृत्त होता है इसमें अगर आप इस प्रकार से आप अगर रेखा खींचते हैं, यहाँ पे लंब हो जाती है, यानी कि 90 डिग्री हो जाएगा, तो ये आपका 25 हो गया था और ये आपका आपका 90 हो गया था, तो यहाँ का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो आप सभी जानते हैं त्रिभुज के अंतर्कोणों का योगफल कितना होता है, 180 डिग्री होता है, यानी कि 25 गो और 90 को जोड़ लीजिए, तो 25 गो और 90 को जब आप जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे एक सौ कितना हो जाएगा जी, 115 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 115 हो जाएगा, ठीक है। तो 115 जब हो गया तो 180 में से 115 को घटा दीजिए, तो जब 180 में से आप 115 को जब आप घटाइएगा तो कितना बचेगा, यहाँ पे बचेगा पाँच, यहाँ पे बचा सात में छह, यानी कि पैंसठ डिग्री। तो पैंसठ यहाँ पे क्या हुआ, इसका जो वैल्यू है कितना आया, पैंसठ डिग्री आ गया, पैंसठ डिग्री आ गया। तो पैंसठ वाला केवल ऊपर वाला माना है, मनाया है, अब पूछ रहा है पूरा वाला मान, तो पैंसठ जब इसमें आधा आया है तो पैंसठ दूरी कितना होता है, 130 होता है। तो पैंसठ दूनी 130 कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए में हो जाएगा। यहाँ पे त्रिभुज के माध्यम से हमने इसको निकाला, यहाँ पे आपको आएगा पैंसठ, तो पैंसठ तो आधा आया है और आधा का दोगुना पूछ रहा है, यानी कि टोटल पूछ रहा है कितना हो जाएगा, एक सौ कितना हो जाएगा, एक सौ तीस हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है हम सभी का। अब अगला नंबर जो प्रश्न है वो कह रहा है कि दिए गए समकोण त्रिभुज P Q P Q R जो है वो थीटा है, पी क्यू बराबर तीन सेंटीमीटर दिया गया है, पी आर बराबर छह सेंटीमीटर दिया गया हो, तो थीटा का वैल्यू आपको जो होगा वो कितना आपको मतलब होगा, आपको ये बताना है। ध्यान से देखिए, ये आपको दिया गया है यहाँ पे, तो ध्यान से देखिए यहाँ पे आपको कर्ण दे दिया गया है, लंब दे दिया गया है, तो आधार पहले निकालिए, तो यानी कि कर्ण स्क्वायर माइनस आधार लंब स्क्वायर, तो यानी कि छह छह का छत्तीस, छत्तीस में तीन का नौ, छत्तीस में नौ की जगह पच्चीस, यानी कि रूट हो जाएगा पच्चीस, यानी कि पांच की जगह तो हो जाएगा पांच, यानी कि ये आपका निकल गया पांच।
यानी कि जो आपका आधार है वह पांच निकल गया। तो आप देख रहे हैं कि पाइथागोरस से ये जो होता है वह 90 डिग्री होता है और 90 डिग्री दिया भी गया है। तो यहाँ पे आप मान लीजिए कि आपको नहीं पता है और यहाँ पे भी नहीं पता है, ठीक है। तो यहाँ पे मानिए एक्स और यहाँ पे मानिए एक्स, ठीक है। तो आप सभी जानते हैं त्रिभुज के अंतःकोण का योगफल 180 डिग्री होता है, यानी कि एक्स प्लस 90 डिग्री प्लस एक्स। क्यों? यहाँ का एक्स माने, यहाँ का 90 माना और यहाँ पे एक्स माना, बराबर हो गया 180, क्योंकि 90 तो दिया ही गया है। अब देखिए एक्स और एक्स कितना होता है, टू एक्स और प्लस नब्बे बराबर कितना, 180। तो यहाँ पे टू एक्स बराबर एक सौ अस्सी में सब नब्बे को घट जाएगा ना, क्योंकि पक्षांतरित करेंगे तो, तो कितना हो जाएगा, टू एक्स बराबर नब्बे हो जाएगा, टू एक्स बराबर हो गया नब्बे, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, नब्बे बटा टू। तो नब्बे बटा टू का मतलब क्या हो गया, पैंतालीस डिग्री, यानी कि पैंतालीस डिग्री आपका ये आ गया और पैंतालीस डिग्री आ गया, तो पैंतालीस पैंतालीस नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, यानी कि त्रिभुज के अंतःकोण का योगफल तो मिल गया। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, पैंतालीस डिग्री जो है आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आ रहा है कैसे बन रहा है? बिल्कुल एकदम समझ में आएगा, क्यों नहीं आएगा, काफी शानदार क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि यदि टेन, टेन ए बराबर तीन बटा चार दिया गया हो तो कॉस ए का वैल्यू क्या होगा। ध्यान, ध्यान से समझिए कि टेन ए दिया गया, टेन ए का मतलब होता है कि लंब बटा आधार दिया गया, लंब बटा आधार यही नहीं दिया गया, तो कर्ण निकालिए पहले, तो कर्ण निकालने के लिए दोनों का स्क्वायर करके जोड़ दीजिए, तो तीन के स्क्वायर नौ और चार के स्क्वायर सोलह, तो कितना आएगा पच्चीस रूट में, तो पच्चीस से बारह कीजिएगा यानी कि पाँच, तो आधार आ गया पाँच। और आपका कॉस पूछा तो आधार बाटा कर्ण होता है, आधार निकला पाँच और पाँच बाटा कर्ण, कर्ण का मान कितना दिया गया है, ए, आपका आधार, आधार आपका दिया गया है चार, माफ कीजिएगा यहाँ पे आधार जो है चार दिया गया ना, और कर्ण आपका पांच निकला, तो चार बटा पांच, चार बटा पांच कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, क्योंकि हम लोग तो कर्ण निकाले थे ना, आधार तो नहीं निकाले थे, क्योंकि आधार तो दिया गया है, तो आधार चार दिया गया था, तो आपका क्या हो गया चार बट्टी पांच आपका आंसर हो गया। नंबर प्रश्न देखिए कह रहा है कि कॉट चौवालीस डिग्री बटा टेन, छियालीस डिग्री का वैल्यू जो होगा वह कितना होगा। तो देखिए इसको बनाने के लिए क्या किया जाता है, किसी एक मान को चेंज किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए कॉट जो चौवालीस डिग्री इसको हम चेंज कर देते हैं, कैसे चेंज करेंगे ध्यान से देखिए, कॉट नाइनटीन माइनस हम लोग इसके छियालीस डिग्री लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि नब्बे में से छियालीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, चौवालीस आ जाएगा ना, यहाँ पे नब्बे में से छियालीस घटाएंगे तो चौवालीस आ जाएगा ना, तो कॉट चौवालीस डिग्री हो गया ना, माने इसके बदले कॉट चौवालीस के बदले हमने इसके इत-, इत-, इतना लिख लिया। अब नीचे है टेन छियालीस डिग्री, ठीक है, टेन छियालीस डिग्री। अब देखिए कॉट नाइनटी माइनस थीटा होता है टेन थीटा के, तो अब टेन छियालीस डिग्री हो जाएगा, यानी कि ऊपर वाला अब टेन कितना हो गया छियालीस डिग्री, अब बाटा नीचे वाला भी टेन कितना दिया गया है छियालीस डिग्री, तो टेन छियालीस डिग्री बाटा टेन छियालीस डिग्री कट के कितना आ गया वन, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा वन। और वैसे मान आप वन यहाँ पे ना है जी, ऑप्शन नंबर डी में। तो यहाँ ध्यान से देखिए, यहाँ पे जब भी आपको इस तरह से मान देगा बाटा वाला में तो समझिए उसको बिना कटाए मार दीजिएगा वन पे टिक, क्योंकि वन ही होगा, ठीक है। चलिए वैसे आप सॉल्व कर लीजिएगा, आपको सॉल्व करने का तरीका बता ही दिए हैं। हाँ अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में किसका मान सबसे अधिक है, किसका मान सबसे अधिक है जी, तो इसमें ऑप्शन जो ए दिया गया है टेन ए का, टेन ए का मान इसमें से सबसे अधिक है, क्यों, क्योंकि टेन ए का मान एक होता है और एक से ज्यादा किसी का मान इसमें है ही नहीं, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा वन आपका हो जाएगा, यानी कि ए नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला जो क्वेश्चन कह रहा है, वन सेकेंड, अगला क्वेश्चन हम सभी क्या कह रहा है कि एक वृत्त, एक वृत्त का परिधि अट्ठासी सेंटीमीटर है तो उसकी त्रिज्या क्या होगी। तो ध्यान से देखिए, यानी कि वृत्त की परिधि क्या होता है टू पाई are, तो टू पाई are बराबर दिया गया अट्ठासी सेंटीमीटर, ठीक है। तो यानी कि टू आप यहाँ पे पाई के बदले कितना होता है बाईस बटे सात, ना बाईस बटे सात आर बराबर कितना हो गया अट्ठासी। अब देखिए यहाँ पे बाईस में दो से गुणा कीजिएगा तो हो जाएगा चौवालीस बटा सात, तो चौवालीस बटा सात आर हो गया, चौवालीस बटे सात आर बराबर हो गया अट्ठासी। तो यहाँ पे आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, अब आर बराबर हो जाएगा अट्ठासी गुना में, तो अब ये जो गुना में है तो भाग में चला जाएगा, यानी कि यहाँ पे कुछ नहीं तो वन। अब इसको कीजिएगा तो चौवालीस बटा सात तो इसे उलट जाएगा अभी, तो सात हो जाएगा ऊपर और नीचे हो जाएगा चौवालीस, तो चौवालीस दूनी अट्ठासी या सात दूनी चौदह, यानी कि आर का वैल्यू कितना आ गया चौदह, तो चौदह सेंटीमीटर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न देखिए कह रहा है कि यदि त्रिभुज पी क्यू आर आर पर समकोण है, यानी कि एक आपका यह त्रिभुज है और यहाँ आर पर आपका समकोण है, अब पी और यहाँ पे क्यू है, तो कह रहा है कि यहाँ पे आपका समकोण है यानी कि नब्बे डिग्री है, अब पूछ रहा है कि साइन पी प्लस क्यू, यानी कि ये और ये पूछ रहा है, तो जब ये आपका नब्बे डिग्री है तो ये दोनों मिलाकर के नब्बे डिग्री होगा ना, ये दोनों मिलाकर नब्बे डिग्री होगा, तो यानी कि साइन नब्बे डिग्री का वैल्यू पूछ रहा है, यही ना पूछ रहा है, देखिए कितना घुमाया है ये, है ना, तो नब्बे डिग्री, तो साइन नब्बे डिग्री का वैल्यू कितना होता है, तो वन होता है ना, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है कैसे बन रहा है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा ऑप्शन बी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला नंबर प्रश्न देखिए कह रहा है कि अल्फा बटा फोर बराबर पंद्रह डिग्री दिया गया हो तो थ्री कोसेक अल्फा का वैल्यू कितना होगा। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे कह रहा है कि अल्फा बटा फोर का मान जो दिया गया है वो पंद्रह डिग्री दिया गया, ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं तो वन, तो अल्फा में वन से गुणा कीजिएगा हो जाएगा अल्फा, और फोर में चार से गुणा पंद्रह से गुणा कीजिएगा तो यह हो जाएगा साठ, यानी कि अल्फा बराबर जो निकल के आया अल्फा बराबर वो साठ डिग्री निकल के आया, बिल्कुल। अब देखिए जब अल्फा बराबर साठ निकल गया है तो आपको मान बताना है थ्री कोसेक अल्फा, तो कोसेक अल्फा का जगह हमने साठ रख देते हैं। अब देखिए यहाँ पे रूट थ्री तो रूट थ्री और कोसेक साठ का वैल्यू जो कितना, कितना होता है और दो बटा रूट का थ्री होता है, तो दो बटा रूट का थ्री होता है, तो रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, बच जाएगा कितना दो, तो आपका दो जो होगा वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो जो भी बच्चे दो नंबर दे रहे हैं जवाब उनका बिल्कुल सही उत्तर है, है ना। चलिए अभी तक जो बच्चे लाइक या नहीं किए तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपको आगे से आने वाले सभी वीडियो मिला करे। अगला प्रश्न कह रहा है कि यदि आर वन तथा आर टू त्रिज्या वाले दो वृत्तों के क्षेत्रफलों का योग जो है वह आर त्रिज्या वाले वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर हो तो क्या होगा। तो वो देखिए काफी आसान होता है, ये दोनों आर वन का स्क्वायर होता है और बराबर आर होता है, यानी कि R one square plus R two square बराबर आर होता है, आर का स्क्वायर होता है ना। ये क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर देखिए कहा दिया गया है तो ऑप्शन सी में दिया गया है, तो आपका सी सही हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन काफी एकदम आसान क्वेश्चन है कि साइन जो हैगा 19 माइनस ए किसके बराबर होता है, तो साइन 19 माइनस किसके बराबर होता है, तो कॉस के बराबर होता है, तो कॉस ए आपका वैल्यू हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न कह रहा है कि एक 15 मीटर लंबी सीढ़ी का एक ऊर्ध्वाधर दीवार की स्थिति तक पहुंचती है, यदि सीढ़ी दीवार के साथ साठ डिग्री का कोण बनाती है तो दीवार की ऊंचाई क्योंकि ध्यान से समझिए, मान लीजिए ये आपकी एक दीवार हो गई, ये साठ डिग्री के कोण बनाती है और यह आपका जो हो गई वह सीढ़ी हो गई, ठीक है, ये सीढ़ी हो गई और यहाँ पे आपका साठ डिग्री हो गया, ठीक है। इसको मान लीजिए ए, इसको मान लीजिए बी और इसको मान लीजिए सी, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है इसकी लंबाई जो है वो पंद्रह मीटर है, ठीक है। तो ये किससे बनेगा, साइन से बनेगा, तो साइन साठ से बनेगा, किससे बनेगा, साइन साठ से। साइन साठ पर क्या होता है, लंब बटा कर्ण होता है, लंब आपका ए बी है, ए बी बटा आपको नीचे हो गया पंद्रह, ठीक है, क्योंकि ए बी बटा ए सी होता है ना कर्ण, कर्ण आपका पंद्रह दिया गया ना आपका ए सी ये वाला पंद्रह। तो यहाँ पे देखिए अब साइन साठ का क्या होता है, रूट थ्री बट्टा क्या होता है, टू होता है, तो रूट थ्री बट्टा टू हो गया, बराबर क्या हो गया ए बी। अब देखिए यहाँ पे आप तिर्यक गुणा कीजिए तो रूट थ्री में पंद्रह से गुणा कीजिएगा तो पंद्रह रूट थ्री या टू ए बी, पंद्रह रूट थ्री बराबर टू ए बी, यानी टू ए बी बराबर पंद्रह रूट थ्री। अब पंद्रह रूट थ्री बराबर ए बी, तो ए बी निकालना है, तो यानी कि लंबाई निकालनी है, तो ए बी बराबर क्या होगा, पंद्रह रूट थ्री बटा क्या चीज हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब इसको कटाइए, तो जब इसको कटाइएगा तो लगभग लगभग जो आपकी मान आएगी वह यहाँ पे 7.5 के करीब आएगी। अब देखिए इससे तो ज्यादा आएगा, लेकिन इसमें तो ऑप्शन दिया नहीं गया है, तो लगभग लगभग आपका आंसर जो हो जाएगी वो यही हो जाएगी, है ना। 7.5 जो ऑप्शन दिया गया यही हो जाएगी। हालांकि थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक कर दिया है, उसको करेक्ट उत्तर देना चाहिए, लेकिन नहीं दिया, कोई दिक्कत नहीं है। लगभग आपका इतना ही आंसर आएगी, सेवन पॉइंट कुछ कुछ आएगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा सेवन पॉइंट कुछ, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं। नंबर प्रश्न कह रहा है कि cot one degree into cot eighty nine degree का जो वैल्यू होगा वो वैल्यू कितना होगा। तो ध्यान से समझिए, इसको बनाने के लिए वैसे तो आपका आंसर इसका एक होगा, लेकिन बन-, कैसे बनाया जाता है इसको ध्यान समझिए। किसी एक मान को चेंज कर लीजिए, तो कॉट यहाँ पे 19 माइनस यहाँ पे कॉट 1 को चेंज कर लीजिए, तो कॉट 19 हो जाएगा, 89 हो जाएगा, इंटू क्या हो जाएगा, कॉट, कॉट 89 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि कॉट 90 में से नवासी को घटेगा तो 1 आ जाएगा ना, तो बात तो वही हो गया। अब देखिए कॉट 19 माइनस थीटा किसके बराबर होता है, टेन थीटा के बराबर होता है, यानी कि tan 89 degree into cot 89 degree, तो tan theta into cot theta का मान 1 होता है, तो यहाँ पे आपका 1 हो जाएगा। इस प्रकार से ये बनता है। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि आर त्रिज्या वाले गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, तो आपको तो फॉर्मूला ही है, तो फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो फोर पाई आर स्क्वायर याद कर लीजिए। अगला देखिए, अगला कह रहा है कि यदि छह कमा आठ कमा नौ कमा एक्स तथा तेरह का माध्य दस हो तो एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो माध्य निकालने के लिए सभी को जोड़ करके सबसे जितना संख्या रहता है तो सब भाग दे देते हैं, यानी कि प्रेक्षणों का योग बता प्रेक्षणों की संख्या, तो छह प्लस आठ प्लस नौ प्लस एक्स प्लस तेरह बटा ये कितना संख्या है, पाँच है, पाँच बराबर कितना हो जाएगा दस, क्योंकि माध्य पहले ही निकाला दिया गया है। तो ये देखिए अब पाँच में दस से गुणा करेंगे तो हो जाएगा पचास, और इन सबको जोड़ लीजिए, जब इनको सबको जोड़िएगा तो हो जाएगा ये छत्तीस, तो छत्तीस और एक्स तो जुड़ेगा नहीं, यानी कि छत्तीस प्लस एक्स बराबर हो जाएगा पचास, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा पचास माइनस का छत्तीस, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा छत्तीस में से पचास करके यहाँ पे दस में से यहाँ हो जाएगा चार, यहाँ पे हो जाएगा चार, चार में से तीन गया तो वन, चौदह, तो चौदह आपका कहाँ पे आंसर दिया गया है, तो ऑप्शन आपका जो दिया गया है आपका डी नंबर दिया गया है। कुछ नहीं करना है, बस आपको सबको जोड़कर सबसे भाग दे देना है और मान आपको दिया गया है तो उसको आप सॉल्व कर लेना है, तो आपका आंसर जो होगा निकल करके चला आएगा। अगला देखिए, अगला कह रहा है कि यदि शंकु की ऊंचाई और त्रिज्या दोगुनी हो, होती है तो शंकु का आयतन कितना होगा। दोगुनी कर दी जाती है शंकु का क्या चीज, त्रिज्या और ऊंचाई, तो शंकु का आयतन, वैसे तो आप शंकु का आयतन आप जानते हैं कितना, वन बटा three pi R square pi one बटा three pi R square H होता है। कह रहा है कि त्रिज्या और ऊंचाई दोनों दोगुनी कर दी गई है, तो वन बटा थ्री पाई और आर की जगह हो जाएगा टू आर स्क्वायर, यानी कि दो दूनी चार अब हो जाएगा ना, चार आर स्क्वायर, अब दो एच हो जाएगा तो यहाँ पे यानी कि इसको भी दोगुनी यानी कि टू एच हो जाएगा, तो दो दूनी यहाँ पे क्या, चार दूनी कितना आठ, अब आठ हो गया, कह रहा है कि हो जाएगा कितना गुना, तो यह आठ हो जाएगा ना, चार दूनी आठ गुना हो जाएगा, कितना गुना हो जाएगा आठ गुना हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। अगला देखिए क्वेश्चन है, अब जल्दी जल्दी बनेगा क्योंकि काफी आसान क्वेश्चन अब आएगा। निम्नलिखित में किसका वितरण के लिए बहुलक वर्ग निम्न सीमा है, निम्न सीमा यानी कि देखिए सबसे पहले इसको ज्ञात कीजिए, इसको ज्ञात करने के सबसे पहले देखिए इसमें सबसे ज्यादा बार कौन आया है, क्योंकि बहुलक कोई होता है जो सबसे ज्यादा बार आया है, तो यहाँ पे देखिए सबसे ज्यादा बार बाईस आया है, तो बाईस का निम्न सीमा क्या हो जाएगा पंद्रह और बीस है, तो पंद्रह में से, पंद्रह और बीस में सबसे छोटा कौन है पंद्रह है, तो पंद्रह आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
अगला देखिए, अगला जो क्वेश्चन है कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आलेख द्वारा निर्धारित नहीं किया जा सकता है, तो माध्य जो है उसे आलेख द्वारा निर्धारित नहीं किया जा सकता है, यानी कि ऑप्शन नहीं हो जाएगा। ये सारी चीजें आपको याद करने वाली बातें हैं, तो इन्हें आप याद कर लीजिए। अगला देखिए, ये काफी आसान है, कह रहा है कि दो घनों के आयतनों का अनुपात वन अनुपात सत्ताईस है, तो इनकी कोरों का अनुपात क्या होगा। देखिए इसको निकालने के लिए क्या कीजिए, आपको इसको घन कर देना है, तो वन का घन वन होता है और सत्ताईस का क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, है ना, तो तीन हो जाएगा, यानी कि वन अनुपात तीन हो जाएगा। तो वन अनुपात तीन कहाँ पे दिया गया, आपका ऑप्शन सी नंबर दिया गया, यानी कि घन वाला जो वर्ग है ना आपको घन कर देना है, यानी सत्ताईस है, अब सत्ताईस का घन करना है तो तीन कीजिएगा ना, तो तीन गिने तीन गुणे तीन, यानी तीन त्रिका नौ, तीन त्रिक सत्ताईस, तीन गो में से एक बार होता है इसमें, अब वर्ग वाला में दो में से एक होता है। चलिए अगला देखिए क्या कह रहा है, अगला कह रहा है कि टेन थीटा बराबर अगर वन डिग्री दिया गया होता है, टेन थीटा बराबर वन डिग्री, तो थीटा का वैल्यू, तो टेन थीटा में किसका मान वन होता है, तो पैंतालीस होता है, तो पैंतालीस डिग्री क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन हो जाएगा, तो पैंतालीस क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, और ये क्वेश्चन आपको इंटर में पढ़ना है, ऐसा ही क्वेश्चन। अगला देखिए कह रहा है कि एक्स भुजा वाले समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, रूट थ्री बट्टा फोर, रूट थ्री बट्टा भुजा स्क्वायर, तो भुजा की जगह क्या दिया गया, एक्स दिया गया कि एक्स स्क्वायर, है ना, तो वर्ग इकाई हो जाएगा, तो रूट थ्री बट्टा फोर एक्स स्क्वायर कहाँ दिया गया है, तो ऑप्शन आपका दिया गया है बी नंबर में, तो बी आपका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है, काफी आसान क्वेश्चन है कि बावन पत्ते के बावन ताश के पत्तों की गड्डी की यचित फेंट करके उसमें से यचित एक पत्ता निकालिए तो रानी होने के पड़ता है। सर रानी कितनी होती है, तो रानी आपकी जो होती है वो सिक्स होती है, छह, तो छह बटे बावन, तो, तो छह बटे बावन कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, इसका बिल्कुल जो सही उत्तर हो जाएगा। जब इसे कटाइएगा अंठावन नंबर जो प्रश्न है ना उसको हटाइएगा, क्योंकि रानी होने की जो आपको संख्या होती है कितनी होती है, बिल्कुल अब कितना होती है जी, तो बावन होती है, छह होती है, तो छह होती है, तो छह बटा बावन करेंगे क्योंकि परियकता है, तो कितना होगा, दो बटे कितना हो जाएगा, उनतालीस हो जाएगा, है ना, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। समझ में आ रहा है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है काफी आसान क्वेश्चन कि P इंटू ई बराबर जो दिया गया है, P into E बराबर जीरो पॉइंट जीरो एट दिया गया है, तो P not E का मान आपको बताना है, है ना। तो देखिए इसको क्या करने के क्या किया था, वन में से घटा दीजिए केवल, बस वन में से जीरो पॉइंट एट को घटा दीजिएगा, तो वन में से जीरो पॉइंट वन को घटाइएगा तो आपका जीरो पॉइंट नाइन टू आएगा। और यही प्रश्न काफी बच्चे गलती कर देते हैं। देखिए वन रुपया है, अब वन रुपया में से आपको वन रुपया इसका मतलब वन के बाद दशमलव वाला रहेगा ना, तो यहाँ पे देखिए ध्यान से, तो यहाँ पे जीरो रुपया और जीरो पॉइंट एट पैसा हो गया, इस तरह से समझिए। तो यहाँ पे घटेगा तो दस में से आठ गया दो, और यहाँ पे हो गया क्या चीज नौ, तो नौ पॉइंट यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि वन में से अब यहाँ पे तो अंक हमने ले लिया ना, तो जीरो यानी कि जीरो पॉइंट नौ टू, तो जीरो पॉइंट नौ टू क्या पे दिया गया, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। अगला देखिए, अगला जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि one plus tan square theta बटा one plus cot square theta किसके बराबर होता है, तो बिल्कुल और टेन स्क्वायर थीटा बटा कॉट स्क्वायर थीटा जो वैल्यू होता है वो किसके बराबर होता है, बिल्कुल तो टेन के बराबर होता है, टेन के बराबर होता है। साठ नंबर प्रश्न का जवाब, तो टेन आपका वैल्यू के बराबर होता है, तो टेन स्क्वायर थीटा बराबर हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर वाला है तो टेन स्क्वायर हो गया, बिल्कुल। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि 0.5 पे रखनी है तो वैल्यू क्या होगा, तो इसमें कुछ भी नहीं करना होता, बस जितना आपको अंक दिया गया है उसमें से आपको घटा देना होता है, मतलब कि जितना उसके पॉइंट के बाद होता है अंक उसको घटा देना, तो पॉइंट के बाद यानी कि पांच में से कितना अंक है, तो एक भी नहीं है, जीरो है, तो पांच में से जीरो पांच, और जितना पे रेकरिंग है उसको नौ लिख दीजिए, तो एक एक रेकरिंग है तो नौ, तो पांच बटा नौ, तो पांच बटा नौ क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। माने देखिए इसको निकला है तो मान लीजिए पांच है और इसके आगे कोई को संख्या है पॉइंट के बाद तो एक भी नहीं है यानी कि जीरो को है, और उसके आ, आ, बाट लगा करके रिकरिंग वाला कब है संख्या, तो एक है तो एक, तो पांच में जीरो कटेगा यानी कि पांच बटा क्या चीज हो जाएगा नौ।
तो पांच बटा नौ आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि बहुपद two x square plus five x minus बारह का घात क्या होगा, यानी कि घात का मतलब सबसे ज्यादा संख्या इसमें कौन है, मतलब कि घात माने पावर, तो दो ही ना है, तो आपका दो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला देखिए कल है कि रूट सात क्या है, तो रूट सात आपको बच्चा बच्चा जानता है कि रूट सात एक अपरिमेय संख्या, क्योंकि रूट से बाहर नहीं कर सकते इसे हम। अगला देखिए, अगला कह रहा है कि x into x square plus two x जो है वह क्या है, तो आपको पता है, देखिए यहाँ पे सॉल्व कीजिए, क्योंकि बाहर जो सब में गुणा होता है तो एक्स में एक्स स्क्वायर से गुणा कीजिए एक्स क्यूब हो जाएगा, प्लस में टू एक्स से फिर एक्स कीजिएगा तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो देखिए ये वैल्यू कहाँ भी दिया गया है, x cube plus two x square कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि अट्ठाईस और बहत्तर का मौसा निकालिए, और सबसे ज्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है, लघु उत्तरीय में भी पूछा जाता है, यानी कि शॉर्ट क्वेश्चन में आपको पूछा जाता है। तो अट्ठाईस और बहत्तर का आप जब एलसीएम ये मौसा निकालेगा तो चार होगा। अब कैसे होगा, अब इतना भी ईजी यार बताएं तो फिर ये, ये तो गलत बात है यार, इतना भी तो आप जानते हैं ना कि मसा कौन होता है, जो उसका कॉमन होता है, दोनों का गुणखंड कर लीजिए और निकाल लीजिए, आज चाहे भाग दीजिए अट्ठाईस से अट्ठाईस में बहत्तर से भाग दीजिए, भाग विधि से भी, है ना, तो इस तरीके से भी निकाल लीजिए फटाफट से, चार आएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका चार नंबर, ठीक है। चलिए थोड़ा सा जुबान भी मेरा दुख गया यार, उसी समय से बोल रहा है, एक घंटा से बोल रहा है यार। चलो अगला प्रश्न कह रहा है कि बहुपद x square minus x plus one के शून्य को योग क्या होगा। अगर इतना मेहनत करते हैं आपके लिए तो जरूर आप भी मेहनत कीजिए यार, है ना, प्लीज रिक्वेस्ट करते हैं आपसे, क्योंकि आपके भविष्य की सवाल है और यही आपकी पहली सीढ़ी होती है, है ना। बार बार प्रैक्टिस कीजिए, जितना प्रैक्टिस आपसे हो सकता है प्रैक्टिस कीजिए, आपको हम लगातार तो मेहनत कर ही रहे हैं। देखिए शून्य को योग का मतलब होता है यानी कि अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है माइनस बी बटा ए, तो माइनस बी, तो यहाँ पे माइनस बी तो यानी कि माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा वन, तो वन बटा वन यानी कि क्या हो जाएगा वन, यानी ऑप्शन हो जाएगा क्या चीज ए नंबर, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला कह रहा है कि रूट टू का स्क्वायर माइनस टू, तो रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा दो और दो माइनस दो तो हो जाएगा कितना जीरो, तो ऑप्शन हो जाएगा कितना बी नंबर। नंबर प्रश्न कह रहा है कि x plus Y बराबर थ्री और three x minus two y बराबर फोर के हल क्या होंगे। और देखिए इसको ज्ञात करने के लिए आप विलोपन, प्रतिस्थापन या ब्रजगुणन विधि से भी बना सकते हैं, लेकिन आपको ट्रिक बता देते हैं, उस ट्रिक से समझ लीजिए। देखिए आप ऑप्शन से चेक कीजिए, ऑप्शन पहला देखिए क्या कह रहा है कि एक्स बराबर दो और वाई बराबर वन, तो पहला समीकरण हम लोग का है एक्स प्लस वाई बराबर थ्री, तो एक बार एक्स बराबर दो और वाई बराबर वन रख के चेक कीजिए, तो एक्स बराबर दो रखेंगे तो दो और प्लस वाई बराबर वन, तो यहाँ पे हो जाएगा कितना, यहाँ पे बराबर तीन रख दीजिए, तो दो गो कितना होता है तीन गो बराबर तीन होती तो बराबर हो गया। इसका मतलब ये आपका रूल जो है बिल्कुल सही है, है ना। इसी तरीके से ध्यान से देखिए, अगर ये मान इसमें भी रख करके चेक कर लीजिए कि क्या अगर मान रखते हैं हम एक्स और वाई का तो क्या वो फोर आ जाएगा, तो ध्यान से समझिए three x minus two y बराबर फोर दिया गया है, ठीक है, तो थ्री एक्स का जगह दो रखिए, दो माइनस टू गुणे वाई, वाई के बदले कितना वन बराबर देखिए फोर आता है कि नहीं आता है, तो तीन में दो से कितने कीजिएगा छः और माइनस दो में वन से कीजिएगा दो बराबर चार, तो यहाँ पे छह माइनस दो घटे कितने चार बराबर चार, यानी कि चार बराबर चार आ गया, यानी कि यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो ट्रिक से बना सकते हैं ना, तो आप उस विधि से बना सकते हैं, तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बस आप मान रख के चेक कर लीजिएगा कि क्या यह बराबर में जो दिया गया वो मान सही आ रहा है कि नहीं आ रहा, आ रहा है तो वही आपका ऑप्शन हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यदि बहुपद y square minus y minus six के शून्य अगर अल्फा बीटा होती है तो अल्फा इंटू बीटा का मान क्या होता है, तो अल्फा इंटू बीटा होता है सी बटे, है ना, अल्फा इंटू बीटा बराबर, तो सी का मान क्या है माइनस सिक्स बटा ए का मान क्या है वन, यानी कि माइनस सिक्स बटा वन क्या हो जाएगा माइनस का सिक्स हो जाएगा, तो माइनस का सिक्स कहाँ पे दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न कह रहा है हम सभी का कि द्विघात समीकरण x square minus five x minus तीन सौ का विविधकर ज्ञात कीजिए। विविधकर का मतलब क्या होता है जी कि डी ज्ञात कीजिए, यानी कि b square minus four a c आप ज्ञात कीजिए। तो बी स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी कि पांच का स्क्वायर, अब माइनस चार गुणे एक गुणे तो एक का वन और सी, सी का हुआ माइनस का तेरह, तीन सौ। तो देखिए चार तीन बारह सौ हो जाएगा, और पच्चीस, बारह सौ पच्चीस, तो बारह, बारह सौ पच्चीस आपका क्या है ऑप्शन नंबर ई में है, तो ऑप्शन नंबर ई आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए, अगला कह रहा है कि समानांतर श्रेणी जो इतना दिया गया है रूट अठारह, रूट पचास, रूट अंठानवे और एक सौ बासठ डॉलर का सार्वंतर क्या होगा, तो इसको ज्ञात कीजिए। तो इसको ज्ञात करने के लिए जो आप ज्ञात कीजिएगा तो इसे आप दूसरा पद में से पहला पद, तो दूसरा पद पचास है, तो पचास को क्या लिख सकते हैं हम फाइव रूट थ्री लिख सकते हैं ना, पचास पच्चीस, फाइव रूट थ्री, पचास पच्चीस दूनी पचास, अब माइनस आपको पहला पद को अठारह को क्या लिख सकते हैं थ्री रूट टू लिख सकते हैं, माने इसको हम रूट से बाहर कर लिए, अभी रूट से बाहर कर लीजिएगा तो पांच में से थ्री घटेगा कितना होगा दो, और रूट दो तो रूट दो, यानी कि दो रूट दो, तो दो रूट दो कहाँ पे दिया गया ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए लाइक नहीं किया लाइक कर दिए, चैनल पे पहले बार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर प्रश्न कह रहा है कि यदि वाई स्क्वायर प्लस वन बटे वाई स्क्वायर बराबर चौदह तो वाई प्लस वन बटा वाई का वैल्यू ज्ञात कीजिए। ठीक है, इसको देखिए, इसको ज्ञात करने के लिए ध्यान से समझिएगा नहीं तो फिर से गड़बड़ हो जाएगी। ये काफी जो है ना क्वेश्चन है, काफी जबरदस्त क्वेश्चन है और समझने वाला क्वेश्चन है, तो ध्यान से इसे समझते जाइएगा कि कैसे बनेगा। देखिए ध्यान से, यहाँ पे जो वाई स्क्वायर दिया गया वाई स्क्वायर को वाई स्क्वायर हम लिख सकते हैं, ठीक है, प्लस तो प्लस वन बटा जो वाई स्क्वायर दिया गया है इसे हम लोग वन बटा वाई का स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। अब यहाँ पे, यहाँ पे अब इसको टू, यहाँ पे वाई स्क्वायर प्लस वन बटा वाई स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, तो कहिए सर क्यों नहीं लिख सकते हैं। देखिए वाई का स्क्वायर हो जाएगा, वन बटे वाई का करेंगे तो वन बटे वाई स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा तो बच जाएगा वन, तो बात तो वही आ गया ना। और इसमें दो है तो दो है यानी कि इसमें हम दो को अलग से जोड़े हैं, अब क्यों जोड़े हैं उसको बताते हैं। तो यहाँ पे बराबर चौदह दिया गया तो चौदह में भी दो जोड़ देते हैं। तो यहाँ पे देखिए जब इस वाले पद में हम जो काम अगर अलग से करते हैं तो इस वाले में भी करना पड़ेगा, ये चीज मैथ का रूल होता है। यहाँ पे जो है अब इसलिए हमने किए क्योंकि जब तक इस प्रकार से हम इसे नहीं करेंगे तब तक ये सॉल्व होगा नहीं, है ना। तो इसलिए वाई स्क्वायर को वाई स्क्वायर हमने रहने दिया, वन बटा वाई को के बदले हमने लिख लिया वन बटे वाई के स्क्वायर लिख लिया, यानी कि वन का स्क्वायर तो वन हो जाएगा, वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस यहाँ पे हमने वाई स्क्वायर प्लस वन बटा वाई स्क्वायर लिख लिया, यहाँ से वाई से वाई कट जाएगा, बचेगा टू, तो टू जो एक्स्ट्रा इसमें बचा तो एक्स्ट्रा हम लोग इसमें जोड़ेंगे। अब देखिए A square plus B square plus two A B ये बन गया ना, यानी कि आप तो समझ में आपको आ गया कि A square plus B square plus two A B बराबर क्या होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी कि वाई प्लस वन बटा वाई, क्योंकि ए का मान वाई था, बी का मान वन बटा वाई हमने लाया था, और यहाँ पे चौदह दो सोलह हो गया, या तो जब y plus one बटा वाई बराबर का स्क्वायर है तो यह स्क्वायर हटाएंगे तो इस पर रूट चला जाएगा, तो रूट सोलह हो गया, तो रूट जब सोलह हो गया तो रूट सोलह को बाहर करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे चार हो जाएगा, तो चार आपका आंसर जो होगा आपका निकल करके चला आएगा, और यह प्लस और माइनस दोनों में होता है इसलिए यह प्लस माइनस दोनों में आंसर आपका आ जाएगा। समझ में आया? चलिए अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि यदि समानांतर श्रेणी का एनवा पद अगर सिक्स एन माइनस टू हो तो पहला पद क्या होगा? बिल्कुल, तो काफी आसान है, इसमें एन के बदले बताए थे वन टू थ्री रखते जाइए, तो एन के जगह आप रखिए वन, ठीक है, तो six into one minus two, तो सिक्स में करिएगा सिक्स और माइनस टू यानी हो जाएगा चार, तो चार आपका पहला पद तो निकल गया, तो आपका आंसर हो गया। इसी तरह से आप टू रख सकते हैं, सारा मतलब निकालना नहीं है जी, हम आगे रखते जाएं क्योंकि पहला ही पद ज्ञात करना था, निकल गया। चलिए अगला देखिए, कह रहा है कि बिंदु माइनस छह कमा दस का कोटि का वैल्यू कितना होगा? कोटि, तो देखिए कोटि कौन होता है, जो दो संख्या दी हुई होती है ना उसके बाद वाला संख्या कोटि कहलाती है, यानी कि माइनस छह और दस में बाद वाला कौन है, दस है, तो दस आपका कोटि हो जाएगा। भुज पूछता तो पहले वाला माइनस छह होता, लेकिन यहाँ पे कोटि पूछ रहा है तो ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि sec square A minus tan square A, तो आपका रूल ही है कि sec square A minus sec square A minus tan square A one होता है, तो आपका बी नंबर आंसर हो गया। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि x comma y comma z समानांतर श्रेणी में हो तो y का वैल्यू कितना होगा, यानी कि बीच वाला का वैल्यू कितना होगा। तो आप सभी जानते हैं कि पहला पद, दूसरा पद में से पहला पद बराबर होता है तीसरा पद में से दूसरा पद, यानी कि डी वन बराबर डी टू। तो देखिए y माइनस एक्स बराबर z माइनस वाई होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे y को हम लोग पक्षांतरित करेंगे तो यहाँ पे y प्लस वाई हो जाएगा, क्योंकि ये, ये प्लस में हो जाएगा, अब बराबर क्या हो जाएगा, x माइनस जेड हो जाएगा। यहाँ पे टू एक्स हो, टू वाई हो गया तो टू वाई बराबर एक्स माइनस जेड हो गया। अब y बराबर क्या हो जाएगा, x minus z, z minus x होगा ना जी, हाँ z माइनस एक्स, माफ कीजिएगा, z माइनस एक्स बटा हो जाएगा टू, तो z माइनस एक्स माइनस टू कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया, तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि sine A into cosec A, तो साइन इंटू कॉसेक के बराबर एक, एक होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। अगला देखिए काफी आसानी है तो रूल है आपकी। अगला है कि बिंदु छह कमा जीरो कमा, बिंदु ए बराबर छह कमा जीरो, बी बराबर सात कमा जीरो, सी बराबर सोलह कमा आठ से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल। अब देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए एक बड़ा वाला जो फॉर्मूला आपको बताया गया है वह त्रिभुज के जो होगा वह फॉर्मूला से आप निकालेगा। अब इसे हम नहीं निकालेंगे यार, प्लीज इसे निकाल लीजिएगा। आंसर बता देते हैं, आंसर जो होगा आपका क्या निकल के आ जाएगा, आप इसे मिला लीजिएगा कि वन बटा टू इंटू एक्स वन, इस रूल से बनेगा वन बटा टू इंटू यहाँ पे y two minus y three plus x two into y three minus y one, इस फॉर्मूला से बनेगा इंटू यहाँ पे एक्स थ्री होगा plus x three y one minus y two. जो ये त्रिभुज का फॉर्मूला होता है ना, वन बटा two into x one into y two minus y three plus x two into y three minus y one plus y three into x one minus y one minus, माफ कीजिएगा, y one minus y two, है ना। तो इस फॉर्मूला से आप निकाल लीजिएगा, तो निकल करके क्या चलाएगा बाबू, अठहत्तर नंबर जो प्रश्न का, बिल्कुल आप बना लीजिएगा, बना लीजिएगा इसे, हाँ बिल्कुल। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए नंबर हो जाएगा, क्योंकि बत्तीस आएगा। वैसे तो आपको माइनस में आएगा, माइनस में आंसर इसका नहीं आता, माइनस बत्तीस आएगा सॉल्व कीजिएगा तो, तो लेकिन इसका आंसर क्या होगा, बत्तीस आएगा, ठीक है। सॉल्व कर लीजिए इस फॉर्मूला से, है ना। अब यहाँ पे थोड़ी सी स्क्रीन पे उतना लंबा फॉर्मूला है, तो घटाएंगे जोड़ेंगे फिर आपको समझ में नहीं आएगा और समय भी ज्यादा लग जाएगा, काफी ज्यादा समय भी हो गया, और आंसर बता दिए तो मिला लीजिएगा, है ना। चलिए ऐसा नहीं कि छोड़े हैं, सब चीज बताए हैं। कॉट नाइन्टी माइनस थीटा बराबर किसके बराबर होता है, कॉट नाइन्टी माइनस थीटा किसके बराबर, टेन थीटा के बराबर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए कह रहा है कि त्रिभुज शीर्षों के निर्देशांक एक्स वन वाई वन और x two y two x three y three के केंद्र के निर्देशांक क्या होते हैं? काफी आसान है ये, x one plus y two, x one plus x, x one plus x two plus x three बटा तीन और y one plus y two plus y three बटा तीन होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, काफी आसान है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि साइन ट्वेंटी माइनस कॉस सत्तर डिग्री का मान क्या होगा, तो बिल्कुल वही होगा, आपको एक मान चेंज कीजिएगा, क्या हो जाएगा, साइन नाइनटी माइनस सत्तर लिख सकते हैं ना, अब माइनस कॉस सत्तर, तो साइन नाइनटी माइनस थीटा किसका बराबर कॉस सत्तर, तो कॉस सत्तर माइनस कॉस सत्तर, तो कॉस सत्तर से कॉस सत्तर कट जाएगा, आ जाएगा जीरो।
तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर। अगला देखिए, अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि वन माइनस कॉस के पावर फोर ए का वैल्यू कितना होगा। तो ध्यान से समझिएगा, आप वन को लिख सकते हैं ना कि ए के स्क्वायर और माइनस कॉस का फोर दिया गया तो कॉस स्क्वायर ए को आप स्क्वायर लिख सकते हैं ना, तो किस रूप का आ गया, ए माइनस बी का A square minus B square पे, तो A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है, A plus B into A minus का बी होता है। तो इस फॉर्मूले पर आप तोड़ दीजिए, तो ए प्लस बी यानी कि one minus cos square A into A minus B तो क्या होता है, तो ए माइनस बी यानी कि वन माइनस कॉस स्क्वायर का ए, यहाँ पे प्लस वाला लिखे थे ना, यहाँ पे माइनस वाला हो गया ए, ठीक है। अब देखिए वन प्लस कॉस स्क्वायर ए तो वन प्लस कॉस स्क्वायर ए तो वैसे ही रहेगा। अब वन माइनस कॉस स्क्वायर ए किसके बराबर होता है, साइन स्क्वायर ए के बराबर होता है, तो sine square A into one plus cos square A आपका हो जाएगा। तो sine square A into one plus cos square A कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन डी नंबर पर दिया गया, तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही होगा। समझ में आया। चलिए अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि रूट कॉस थीटा बराबर दो रूट कॉस थीटा बराबर वन, तो थीटा का वैल्यू यानी कि कॉस थीटा बराबर क्या होगा, ये गुना में तो भाग में चलेगा वन बटा रूट थ्री, वन बटा रूट टू, तो वन बटा रूट टू जो होता है वो किसका वैल्यू होता है, फटाफट बताइए। बिल्कुल, तो वह पैंतालीस का वैल्यू होता है, तो पैंतालीस आपका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि टेन पी बराबर कितना होगा, टेन पी बराबर, टेन, टेन थीटा बराबर पी बटा क्यू दिया गया, तो sine theta plus cos theta plus sine theta बटा cos theta minus sine theta का वैल्यू क्या होगा। अब देखिए ये तो काफी बड़ा है यार, है ना, काफी बड़ा दे दिया। इसको देखिए ज्ञात करने के लिए क्या ज्ञात करना पड़ेगा आपको बता देते हैं। देखिए यहाँ पे दिया गया है लंब बटा आधार, तो कर्ण निकालिए, तो कर्ण निकालने के लिए क्या होगा, अंडर रूट पी के स्क्वायर और प्लस क्यू के स्क्वायर। तो अब इसके तो अब सॉल्व हम लोग नहीं कर सकते कि कर्ण का मान इतना ही होगा। अब देखिए कैसे बनाना है आपको, यहाँ पे जो है कॉस थीटा, तो कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटा कर्ण होता है। तो आधार, आधार का मान कितना है यहाँ पे क्यू है, तो क्यू बटा कर्ण, कर्ण का मीटर मान क्या निकला, P square plus Q square निकला, plus sine theta, sine theta बता लंब बटा, तो लंब कितना है पी, पी बटा क्या हो जाएगा under root P square plus Q square. अब देखिए इसी तरह से नीचे भी वही काम करना है, यहाँ पे भी कॉस थीटा, तो कॉस थीटा के बदले क्या हो जाएगा, कॉस थीटा के बदले कितना होता है, तो क्यू, यहाँ पे कॉस थीटा आधार, तो आधार बटा क्या है क्यू बटा अंडर रूट क्या चीज P square plus Q square. अब माइनस फिर साइन थीटा, तो पी बटा क्या चीज under root P square plus Q square. ध्यान से समझिएगा। अब देखिए ये नीचे वाला से आप डायरेक्ट कटा दीजिए, नीचे वाला से कटा दीजिए। वैसे तो आपको बताएं, वैसे तो ये जो कटता है ना, ये जो कटता है ये तो आपको एलसीएम निकालने के बाद कटेगा, लेकिन अब इसमें हम इसलिए आपको कटा दे रहे हैं क्योंकि आप एलसीएम कीजिएगा तो root P, P square plus Q square, आप P square plus Q square का वही ना आएगा, दो को है तो उसमें से तो वही आएगा एलसीएम, इसीलिए इसमें भी वही आएगा, इसमें भी वही आएगा, तो ये कट गया। तो यानी कि ऊपर जो हम लोग को वैल्यू जो ऊपर जो बच करके आ रहा है, ऊपर जो वैल्यू, अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्यू आ रहा है और यहाँ पे पी आ रहा है, यही ना वैल्यू आ रहा है, फिर इसमें क्यू आ रहा है और माइनस यहाँ पे क्यू आ रहा है, यही आ रहा है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। और नीचे वाला जो आपका कर्ण आया ना, जो आपका एलसीएम आया है, वो एलसीएम से एलसीएम जो होगा ना वो कट जाएगा, कट जाएगा तो क्या हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, पी क्यू प्लस पी और क्यू माइनस पी। तो क्यू प्लस पी क्या है, ऑप्शन कहाँ पे है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी नंबर है कि क्यू प्लस पी और क्यू माइनस पी, तो ऑप्शन नंबर बी, तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए
परीक्षा से पहले पांच मॉडल पेपर का टेस्ट देना मत भूलिएगा, क्योंकि यहीं से आपके परीक्षा में क्वेश्चन आएगा और इससे आपको अंदाजा लगेगा कि आपकी तैयारी कितनी हुई है, क्योंकि यहाँ पे रिजल्ट भी आपको दिखाएगा। जिस प्रकार से आपके यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा सीधे आपकी परीक्षा में ऐसा ही क्वेश्चन रहेगा। इसके लिए आपको गूगल के क्रोम ब्राउजर में जाना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है dls education, जो चैनल का नाम है। जल्दी से सर्च कीजिए या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पे दिया गया है। आपके सामने यहाँ पे आएगा dls education official, तो आपको ऑफिशियल पे क्लिक करना है। क्लिक करते हैं आपके सामने देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा Bihar Board Matric परीक्षा मॉडल पेपर लाइव टेस्ट। यहाँ पे लाइव टेस्ट होगा और आपको पांच मॉडल पेपर का हर एक सब्जेक्ट का होगा, वो कोई भी सब्जेक्ट हो इस पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा और पूरे मॉडल सेट का यहाँ पे देख सकते हैं, विज्ञान का सबसे पहले आएगा, फिर मैथ का आएगा यानी गणित का, फिर सामाजिक विज्ञान, फिर हिंदी, फिर संस्कृत, इस तरीके का आपका आएगा टेस्ट। और यहाँ पे देखिए एक एक मॉडल पेपर का आप टेस्ट दीजिए, जैसे कि पहले वाला यहाँ पे साइंस का दिया गया है तो यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने यहाँ पे क्वेश्चन आ जाएगा। देखिए किस तरीके से देना है, आपके सामने इस तरीके का आएगा पेज, तो यहाँ पे स्टार्ट लिखा हुआ मिलेगा तो आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है। ध्यान देंगे काफी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि टेस्ट कैसे देना है, तो यहाँ पे आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप स्टार्ट पे क्लिक कीजिएगा, क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से आएगा। इस यहाँ पे आपको देखिए क्वेश्चन पूछा जाएगा और यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करते चले जाना है, ठीक है। यहाँ पे सही और गलत दिखा देगा, उसके बाद से आगे पे क्लिक करके क्लिक कीजिएगा तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा। और इस तरीके से आपको जो भी क्वेश्चन आपको पता होगा तो आपको फटाफट से करके और आगे पे क्लिक करके चले जाना और लास्ट में आपको रिजल्ट दिखा देगा कि आपका रिजल्ट कितना हुआ है। तो सभी सब्जेक्ट का है यहाँ पे, तो जल्दी से टेस्ट दीजिए जाकर के, समय काफी कम है बाबू, और यहीं से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा।
प्रश्न क्या कह रहा है, तो अगला प्रश्न है कि सेक ए बराबर पच्चीस बटा सात है तो साइन ए का वैल्यू ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे भी वही चीज आपको निकालना है। यहाँ पे देखिए साइन ए बराबर क्या होता है, लंब बटा कर्ण होता है। तो लंब बटा जब कर्ण होता है तो यहाँ पे तो आधार दिया गया है, तो आधार होता है तो लंब आप सबसे पहले निकालिए, यानी कि पच्चीस का स्क्वायर में से सात का स्क्वायर कर दीजिए, है ना। तो पच्चीस के स्क्वायर में से सात का स्क्वायर कीजिएगा तो कितना होगा, चौबीस आपका जो होगा वो निकल के आएगा आधा लंब, तो चौबीस लंब यानी कि चौबीस बटा क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। तो चौबीस बटा पच्चीस कहाँ पे दिया गया है, चौबीस बटा पच्चीस आपका ऑप्शन नंबर में दिया गया है, निकाल करके आप बना लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि टेन स्क्वायर पैंतालीस माइनस वन क्या होगा, तो टेन, टेन पैंतालीस का मान होता है वन, और वन का स्क्वायर कह रहा है तो वन का स्क्वायर वन और माइनस वन यानी हो जाएगा जीरो, तो ऑप्शन हो जाएगा क्या चीज, बी नंबर। अगला प्रश्न वैसे ही कि one plus tan square A बटा सेक स्क्वायर ए, तो वन प्लस टेन स्क्वायर किसके बराबर होता है, tan sec square A, one plus tan square किसके बराबर, सेक स्क्वायर ए, तो सेक स्क्वायर या सेक स्क्वायर ए कट जाएगा, कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा क्या चीज, वन, क्या हो जाएगा वन, तो आपका आंसर हो जाएगा वन। इसी तरह से ये देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में बिंदु डीई समांतर डीई क्रमशः भुजाओं ए बी तथा ए सी पर इस प्रकार है कि डीई समानांतर बी सी है, यदि ए डी बटा बी डी है, ए डी बटा बी डी बराबर चार बटा पाँच है तो ए सी बराबर अठारह है, तो ए ई का वैल्यू ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको बता देते हैं, समझा देते हैं कैसे बनेगा, इसे बना लीजिएगा, काफी ज्यादा शायद समय हो गया है। ये आप देखिए ये प्रकार का ये त्रिभुज हो गया, ए बी सी हो गया, इसके एक समानांतर है डी और ई है। यहाँ का वैल्यू आपको दे दिया गया है, कितना दिया है, चार बटा पाँच दे दिया गया है, और यहाँ टोटल का वैल्यू दिया है, ध्यान से देखिए यहाँ पे टोटल का वैल्यू जो दिया गया है वो आपको अठारह दिया, क्योंकि ए सी का वैल्यू आपको दिया है और यहाँ का वैल्यू ज्ञात कर रहा है, तो यहाँ का वैल्यू ज्ञात कर रहा है तो आप इस तरह से आप उल्टे करके चलिए, यानी कि यहाँ पे ए ई बटा ए बी ए डी कर लीजिएगा और ई सी बटा या सी ई बटा क्या कर लीजिएगा, बी डी कर लीजिएगा। जब आप इसे सॉल्व कीजिएगा तो सॉल्व करके जो आपका मान निकल के आएगा वो अट्ठासी नंबर मान जो निकल के आएगा वैसे तो इसका आपका आठ आना चाहिए। क्या आएगा आपको? आठ आएगा, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। समझ में आ रहा है? हाँ, बी आ जाएगा। कैसे बनाइएगा? ये मान लीजिए एक त्रिभुज हो गया, बना लीजिएगा। ये आपका हो गया इस तरह से डीई। यहाँ पे देखिए ध्यान से, इसका मान दे दिया गया, यानी कि चार इसका है, इसका पांच है, और ये टोटल का मान दिया है, है ना, टोटल का मान अठारह है, इसका मान वह पूछ रहा है ए ई का, ए बी सी डी और ई, तो इसका मान पूछ रहा है, तो आप इधर से चलिए, है ना, इधर से, हाँ इधर से करके चलिएगा तो आपको बन जाएगा। तो ए ई बटा क्या कर लीजिएगा, ए डी कर लीजिएगा, और ई सी बटा क्या कर लीजिएगा, बी डी कर लीजिएगा, जब बराबर आएगा तो सॉल्व कर लीजिए, और इसको एक्स मान लीजिए, एक्स मान के बना लीजिएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक न्याय संगत, न्याय संगत का मतलब होता है जो न्याय करता है, न्याय संगत पासा, यानी कि जो होता है पासा हम लोग खेलते हैं, पासा जो होता है वह एक ऋण संख्या आने की प्रयत्न है। तो ऋण संख्या यानी कि अभाज्य संख्या तीन होती है, तो तीन बटे कितना हो जाएगा छह, क्योंकि पासे पे छह होती है, तो वन बटा क्या होता है दो, तो वन बटा दो हो जाएगा, तीन बटा छह इसको हटाएगा तो, तो आपका हो जाएगा बी नंबर। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि दो वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात अगर चार अनुपात पच्चीस दिया गया तो उनके त्रिज्याओं का अनुपात कुछ भी नहीं करना इसमें। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ध्यान से देखिए, दो का वर्ग कर दीजिए कितना होगा दो, चार का वर्ग तो दो, आप पच्चीस का तो कितना हो जाएगा पांच, यानी कि दो दूनी चार, पाँच पच्चीस, तो इसको कर दीजिए वर्ग तो क्या हो जाएगा दो अनुपात पाँच, तो दो अनुपात क्या है पांच, ऑप्शन डी में है। अगला देखिए कह रहा है कि अच्छी तरह से काट, प्रकार से फेंटी गई ताश की गड्डी में से एक पत्ता ऐसे निकाला जाता है लाल रंग होने, लाल रंग का तस्वीर वाला होने की पर्याप्तता की संख्या कितनी होती है। तो फटाफट आप हमें बताइए कि लाल रंग के होने वाली तस्वीर के पत्तों की संख्या कितनी होती है। अब जितनी होती है उतने से आपको क्या करना है, बिल्कुल आपको भाग दे देना है। तो जब भाग दे दिया तो कितना आंसर आ जाएगा आपका तीन बटा का छब्बीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा तीन बटा का छब्बीस आ जाएगा। तो फटाफट किनको किनको पता है ये चीज, अब इस चीज को हम इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि काफी बच्चे इसके बारे में नहीं ध्यान देते हैं, तो इस चीज को ध्यान देना है काफी जरूरी है, है ना। तस्वीर वाला पत्ता कितना होता है सब जानते हैं, तेरह तेरह होता है ना पत्ता, चार रंग का, तेरह चौका बावन, हाँ, तो उसमें लाल रंग का कितना होता है, बेगम बस्सा, ये सब कितने होते हैं, ये सारी चीजें आप याद कर लीजिएगा, उसके हिसाब से बन जाएगा। अगला नंबर देखिए प्रश्न कह रहा है कि यदि किसी बंटन का माध्य और माध्यक क्रमशः फोर पॉइंट सिक्स और फोर पॉइंट एट है तो बहुलक ज्ञात कीजिए। तो बहुलक बराबर एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है जी, तो तीन गुणे माध्यक या माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य होता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन गुणे माध्यक, तो तीन गुणे माध्यक, तो तीन गुणे माध्यक कहाँ है फोर पॉइंट एट दिया गया, यानी कि तीन में गुणा करेंगे हम लोग फोर पॉइंट एट से माइनस दो गुणे कितना से आपको फोर पॉइंट सिक्स से। अब देखिए तीन में आप चार दशमलव आठ से गुणा कर लीजिए और उसमें से घटा दीजिए फोर पॉइंट सिक्स से, और घटा करके कर लीजिएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। क्या हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। अब यहाँ पे आप कीजिए घटाने के लिए यार समय ज्यादा लग रहा है इसलिए, है ना, आप घटा लीजिएगा, वैसे इसका आंसर क्या हो जाएगा सी हो जाएगा। गुणा करके घटा लेना काफी आसान है यार, है ना, अभी मत कहिएगा सर नहीं बताए हैं, है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए इतना मेहनत देखिए उसी समय से बोल रहे हैं लगातार। अगला नंबर प्रश्न कह रहा है कि प्रेक्षण आठ कमा बारह कमा सात कमा चौदह कमा छह कमा तेरह कमा पंद्रह का माध्यक क्या होगा। माध्यक याद करने के लिए या तो आप आरोही क्रम में सजाइए या तो अवरोही क्रम में सजाइए। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे जो है आपको इसको सजाना है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सबसे छोटा छः है, फिर सात है, फिर आठ है, और उसके बाद से नौ नहीं है, दस नहीं है, ग्यारह नहीं है, एक बार बारह है, उसके बाद से तेरह है, फिर चौदह है, है ना, उसके बाद से कोई संख्या शायद नहीं है, है ना, हाँ पंद्रह है, पंद्रह है। चलिए अब इसको माध्यक निकालने के लिए क्या किया जाता है कि आप पहले काउंट कीजिए, एक दो तीन चार पाँच छह सात है, सात है तो तीन तीन को अलग कर लीजिए, एक दो तीन, तीन को संख्या ये और पीछे से तीन को संख्या ये, ये तीनों संख्या गायब, अब बीच वाले कितना बच गया बारह, तो यही आपका हो जाएगा आंसर। ठीक है, समझ में आया कैसे करना है, बिल्कुल। अगला देखिए, माध्यक का तीन गुना और माध्य का दो गुना का अंतर क्या कहलाता है, बहुलक आता है। अभी ना आपको सूत्र बनाया, आप बोले कि बना लीजिएगा गुणा करके, वही तो पूछ दिया यहाँ पे, वही हो गया। चलिए अगला देखिए, अगला कह रहा है कि एक घड़ी के मिनट की सुई एक मिनट में कितना कोण बनाती है। तो देखिए ध्यान से, यहाँ पे एक मिनट में कितना कोण बनाती है, है ना, तो एक मिनट में वो बनाती है छह डिग्री का कोण बनाती है। कितना बनाती है, छह डिग्री का। वैसे तो आप ये याद भी कर लीजिए, ऐसे सॉल्व कीजिएगा तो बना सकते हैं। साठ, ये साठ आपका मिनट होता है, तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनाती है साठ मिनट में। माने एक बार अगर सुई घूम जाएगी तो कितना, एक बार घूम जाती है ना, एक गोला, तो एक वृत्त हो गया वो मान लीजिए, तो साठ हो गया, तीन सौ साठ हो गया, तो तीन सौ साठ में आप साठ से भाग दीजिए कितना होगा, छह ना होगा, हाँ तो छह डिग्री का कोण बनाएगी एक मिनट में। अगला देखिए, अगला कह रहा है क्वेश्चन कि आधार की त्रिज्या आर तथा ऊंचाई एच वाले एक लंबवृत्तीय बेलन का आयतन कितना होता है। तो लंबवृत्तीय बेलन का आयतन यार आपको सबको पता है यार, ये तो फॉर्मूला हो गई है ना, कितना होता है, हाँ पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो पाई आर स्क्वायर एच कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन डी में दिया गया। तो अगला नंबर प्रश्न कह रहा है कि त्रिज्या आर वाले अर्धगोले का वक्र है, अर्धगोला, तो अर्धगोला कितना होता है, टू पाई आर स्क्वायर होता है, तो टू पाई आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। समझ में आ रहा है। चलिए ये तो आपको सूत्र है, ये तो याद कर सकते हैं आप लोग। अगला देखिए कह रहा है कि दी गई आकृति में ओ वृत्त का केंद्र है, तो कोण ए ओ सी बराबर एक सौ तीस डिग्री दिया गया है, तो कोण ओ ए सी बताना है। यहाँ पे दिया गया है, तो देखिए यहाँ पे ध्यान से, यहाँ पे मान लीजिए एक्स और यहाँ पे मान लीजिए भी एक्स। अब त्रिभुज के अंतःकोण का फल कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक्स प्लस एक सौ तीस प्लस एक्स बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, तो x x two x two x बराबर एक सौ एक सौ तीस डिग्री बराबर एक सौ अस्सी, तो टू एक्स यानी कि अब टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, टू एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस का एक सौ तीस, तो टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा पचास, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा पच्चीस। पच्चीस देखिए पच्चीस आपका आंसर दिया गया, नहीं दिया गया तो इनमें से कोई नहीं आंसर होगा, ठीक है। क्या हो जाएगा ऑप्शन आपका डी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए ये रहा आपका अब लास्ट प्रश्न है। अभी तक जो बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए कर लीजिए, जिससे आगे से आगे आगे से आने वाले सभी वीडियो मिले, लाइक करके शेयर कर दिए जो बच्चे नहीं किए हैं, है ना। और सबको बता दीजिए कि काफी गजब की क्लास चली, हम लोग बहुत अच्छे से पढ़े, जो लोग नहीं देखे हैं वो भी देख लें। और क्वेश्चन कह रहा है कि चौदह का मिलान चिन्ह क्या होगा, चौदह का मिलान चिन्ह, तो चौदह का मिलान चिन्ह क्या होगा, ये चार एक मिला करके काट देते हैं, हो जाएगा पाँच, पाँच दस और चार चौदह, तो हो जाएगा ऑप्शन क्या चीज डी नंबर, ठीक।
ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव मॉडल पेपर और ऑनलाइन टेस्ट देने के लिए आपको फटाफट से सर्च करना है dls education. यहाँ पे आपको सात सालों का मॉडल पेपर मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही dls education लिखे तो आपके सामने ये dls education का ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको यहीं पे जाना है। मेरे नाम से और भी लोग बनाए हुए हैं, वह गलत है, आपको वहां नहीं जाना है। यहाँ dls education ऑफिशियल पे उस पर क्लिक करना है, क्लिक करना है, इस तरीके से ओपन होगा और यहाँ पे आपको सारा चीज मिल जाएगा ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव डाउनलोड करने के लिए, जो भी मॉडल पेपर है, और एक नहीं पूरे सात सात सालों का मॉडल पेपर मिलेगा, जो भी रिजल्ट है, एडमिट कार्ड है, सब चीज यहाँ पे आपको मिलता है। तो जैसे इस पर क्लिक करिएगा फटाफट से एड वगैरह आएगा तो इसे आप बंद कर देना है। और बंद करने के बाद से देख सकते हैं पूरा का पूरा यहाँ पे हर चीज प्रोसेस जो है आपको सारा चीज दे दिया गया। देख सकते हैं यहाँ पे कितने सालों का मॉडल पेपर देख सकते हैं, दो हज़ार उन्नीस का, दो हज़ार इक्कीस का, दो हज़ार अठारह का देख सकते हैं, दो हज़ार अठारह का, दो हज़ार सोलह का, मतलब बहुत सारे मॉडल पेपर यहाँ मिलेगा। ये सभी याद करना आपके लिए काफी जरूरी है, तो जल्दी से सर्च कीजिए dls education ऑफिशियल।